अध्याय 521 अप्रत्याशित आक्रमण। कईयर का संकट भाग दो। उनके बीच दानव पक्षी और डबल सिर वाले दानव गिद्धों ने अपनी वायुसेना बनाई, दानव भेड़ियों ने सामने की ओर डबल तलवार वाले दानवों का नेतृत्व किया और उग्र दानव और दानव नेत्र सैनिकों ने पीछे का गठन किया। दूसरी तरफ़ हत्यारों, योद्धाओं और शूरवीरों का मिश्रण था। शूरवीर और योद्धा सामने खड़े थे और हत्यारे अपनी पूरी ताकत दुश्मनों को मारने या घायल करने में लगा रहे थे। लेकिन लंबे पवित्र युद्ध के दौरान बड़ी संख्या में जादूगर और पुजारी दुश्मन के हाथों मारे गए और शेष सैनिकों को राक्षसों का विरोध करने में बेहद कठिनाई हो रही थी। विशेष रूप से डेमन आइस सोल्जर्स और बर्निंग डेमन्स के हमलों ने सैनिकों को अत्यधिक चोटें पहुंचाई। इसलिए कई बार टेंपल ऑफ़ असैसिन को उनसे निपटने के लिए आत्मघाती दस्ते संगठित करने पड़ते थे। लेकिन दूसरे पक्ष की कमान संभालने वाले राक्षस देवता भी आसान लोग नहीं थे और उन्होंने इन आत्मघाती दस्तों को निशाना बनाने के लिए विभिन्न शक्तियों से बनी एक विशेष इकाई का गठन करते हुए बहुत पहले ही जवाब देने की तैयारी कर ली थी। प्रतिरोधी ड्रैगन माउंटेन पास की तरह दोनों पक्षों के नौवें पास के पावरहाउस युद्ध में जल्दबाजी नहीं करेंगे। वे एक दूसरे के मुख्य अवरोधक थे और पारस्परिक निवारक के रूप में कार्य करते थे, लेकिन ऐसे खूनी पवित्र युद्ध में यह एक्सोर्सिस्ट माउंटेन पास पक्ष के लिए बेहद हानिकारक था जो पहले से ही पतन के करीब था। हालाँकि दानव देवता सम्राट ने एकत्रित मानव बलों को समाप्त करने के लिए और हर कीमत पर गठबंधन क्षेत्र पर जल्दबाजी से आक्रमण करने से बचने के लिए आर्मडास को एक लंबे युद्ध का आदेश दिया। ऐसा इसलिए था क्योंकि वह नहीं चाहता था कि मानव संसार पूरी तरह से नष्ट हो जाए। लेकिन इससे ज़ाहिर तौर पर किलों का विनाश और मानव सेनाओं को होने वाली क्षति नहीं रुकी। अपने स्वयं के सैनिकों की तुलना में राक्षसों ने भोजन के लिए अधिक स्वच्छ मनुष्यों को प्राथमिकता दी। शेंग यू ने कयर की ओर सिर हिलाया, अपनी सुरक्षा पर ध्यान दें। हाँ, कयर ने इस प्रकार उत्तर दिया और उसकी आकृति टिमटिमाती हुई एक्सोर्सिस्ट माउंटेन पास के ऊँचे क्षेत्र से नीचे युद्ध के मैदान की ओर बढ़ रही थी। काफ़ी समय बीत जाने के बाद उसने खुद को काफ़ी समय पहले से इस जगह के लिए अनुकूलित कर लिया था और अपनी याददाश्त खोने के बाद उसने कई मामलों को अनुकूलित किया था। आसमान में बिजली की एक जेट काली चमक चमकी और वातावरण में ठंडक ला दी, जिससे आसपास का तापमान काफ़ी गिर गया। काले वस्त्र वाली कयर के बैंगनी बाल लहरा रहे थे। विशाल डेथ गॉडस्किथ उसके हाथ में बिना आवाज़ के प्रकट हुआ और भीतर से एक घनी, गहरे रंग की रोशनी फूट पड़ी। एक ब्लेड का विशाल काले रंग का प्रक्षेपण जारी करते हुए उसकी आकृति कहीं से भी प्रकट हो गई। डबल स्वॉर्ड दानव जो एक्सोर्सिस्ट माउंटेन दर्रे की दीवारों को बेतहाशा पार कर रहे थे, उन्हें गेहूँ की तरह काट दिया गया और काले ब्लेड के संपर्क में आने वाले हर दुश्मन को तुरंत टुकड़ों में काट दिया गया। उसकी तीव्र हत्या की भावना फैल गई, क्योंकि निचली श्रेणी के राक्षसों के बड़े क्षेत्रों को डेथ गॉड्सकिथ द्वारा सीधे काट दिया गया था। ईश्वर के चुने हुए व्यक्ति के रूप में कयर का जागरण लॉन्ग हाओचेन से बहुत भिन्न था। आखिरी वाला वंशज की तरह था प्रकाश और एक सामान्य बढ़ावा प्रदान किया, जिसमें प्रकाश की देवी का आशीर्वाद भी शामिल था। जबकि प्रकाश तत्व के साथ उनकी आत्मीयता के कारण उन्हें बिल्कुल नए स्तर पर पहुँचा दिया गया।
लेकिन कय्यर वैसा नहीं था। भगवान के चुने हुए व्यक्ति के रूप में जागने के बाद उसका सबसे बड़ा लाभ उसके हाथ में मौजूद संसार के खंजर को डेथ गॉड्स कित में बदलना था। बचपन से ही वह संसार के खंजर से जुड़ी हुई थी, बहुत दर्द और पीड़ा से गुजर रही थी। इस तरह वह धीरे धीरे दैवीय उपकरण के साथ एक हो गई, एक ऐसी प्रक्रिया जिसके बारे में कहा जा सकता है कि इसमें कयर के प्रशिक्षण की पूरी प्रक्रिया शामिल है। इसलिए संसार के खंजर के साथ उसके मिलन की डिग्री लॉन्ग हाओचेन और उसके कुछ दिव्य उपकरणों के बीच की एकता से कहीं अधिक थी। व्यक्तिगत आवेगों के संदर्भ में कायर की जागृति की तुलना लॉन्ग हाओचेन से नहीं की जा सकती थी, लेकिन प्रदत्त दैवीय शक्ति के पहलू में लॉन्ग हाओचेन की जागृति ही पिछड़ रही थी। शहर के फाटकों के सामने, जिनकी आँखें खून से चमक रही थीं, कयर के बैंगनी बल उसके प्रकट होते ही उसके चारों ओर घूम गए। अपनी या देख होने के बाद उसने पहले की तुलना में पूरी तरह से ठंडेपन का एहसास नहीं होने दिया, बल्कि इसके बजाय हर बार जब वह डेथ गॉड्स कित का इस्तेमाल करती थी तो उसे ऐसा लगता था कि उसका स्वभाव वापस आ गया है। हत्या का इरादा कयर के शरीर के बाहर प्रकट हुआ और उगल दिया, जिससे दानव शक्तियों और सहयोगियों दोनों को अनजाने में पीछे हटना पड़ा। केंद्र में कयर के साथ खाली क्षेत्र 10 मीटर के व्यास के साथ बनाया गया था। वह भावशून्य थी, एक परम सौंदर्य जिसकी आँखों में असीम मारक भावना भरी हुई थी। एक्सोर्सिस्ट माउंटेन पास पर लौटने के कुछ समय बाद कयर वास्तव में नरसंहार करने के लिए बेहद अनिच्छुक थी। आखिरकार अपनी यादें खोने के बाद उसका मन एक युवा लड़की जैसा हो गया था। नरसंहार करने के विचार को स्वीकार करना इतना आसान कैसे हो सकता है? यहाँ तक कि डेथ गॉड्सकित के प्रभाव के बावजूद वह अंदर से वास्तव में उस विचार के खिलाफ थी। इसलिए शेंग यू ने विशेष रूप से घायलों के लिए लंबे समय तक खेतों में रहने, उसे साधारण चीजें सौंपने, उसकी दैनिक खेती के बाद काम में मदद करने की व्यवस्था की। वहाँ कय्यर ने इतने अत्याचार देखे कि वह कभी नहीं भूल पाएगी। पहली बार जब वह आया तो उसने एक सैनिक को देखा जिसने दोनों पैर और एक हाथ खो दिया था और अपने आखिरी बचे हाथ से पकड़े खंजर से अपने दिल को छेद लिया था। उसने जो सुसाइड नोट छोड़ा था उसे कय्यर ने व्यक्तिगत रूप से शेंग यू को दिया था। इस नोट की सामग्री थी, न्यू न्यू दो दो, पिताजी आप दोनों से प्यार करते हैं। हालाँकि मैं आपके साथ कुछ और नहीं दे सकता। घृणित राक्षस हमारे घर पर आक्रमण करने की कोशिश कर रहे हैं, इसलिए पिताजी अपने साथियों के साथ अपनी जान देकर हमारे गठबंधन की रक्षा कर रहे हैं। एलायंस हर किसी का घर है, डैडी के मरने के लिए एक सम्मानजनक जगह है। लेकिन पिताजी को वास्तव में आपसे अलग होना पसंद नहीं है और वह अपनी माँ और आप दोनों को देखना चाहते हैं। पिताजी वास्तव में उस समय में वापस जाना चाहते हैं, उन दोनों को मेरी गोद में बैठाते हैं, जबकि मैं उन्हें गले लगाता हूँ, उनके गालों पर चुंबन देता हूँ और पिताजी के चेहरे पर उनकी सिसकियों को महसूस करता हूँ। पिताजी आपके बारे में सोच रहे हैं, लेकिन वह अब और नहीं टिक सकते।
काश मैं माँ की आवाज़ सुन पाता। पिताजी के विच्छेद वेतन से उन्हें बढ़ने में मदद मिलनी चाहिए। उन्हें उस मौत को याद रखना होगा। पिताजी की लड़ाई गठबंधन की लड़ाई, मानवता की लड़ाई की भलाई के लिए थी। पिताजी को उम्मीद है कि वह उनकी उम्मीद बन सकते हैं। यदि एक दिन एलायंस को उनकी ज़रूरत होती है तो पिताजी को उम्मीद है कि वे हथियार उठा सकते हैं और एक्सोर्सिस्ट माउंटेन पास के दुश्मनों के खिलाफ अपना पक्ष रख सकते हैं, उनके पिता जो उन्हें हमेशा प्यार करते हैं। नोट पढ़ने के बाद कईर आधे घंटे तक बेजान पड़ी रही। उसके बाद उसकी आँखों और दिल में जो डर था वह गायब हो गया। घायलों के लिए खेतों में वह गंदा होने या थकने से नहीं डरते थे और उन्होंने घायलों की मदद करने की पूरी कोशिश की। ये तीन महीने की अवधि तक चला। तीन महीने बाद शेंग यू अपने हाथ में उस सुसाइड नोट की एक प्रति लेकर कयर की तलाश में निकली। उन्होंने कयर को बताया कि मुआवजे का भुगतान मूल सुसाइड नोट के साथ भेजा गया था। उस पल में कयर ने खुद को अपने परदादा की बाहों में फेंक दिया और अपने आंसुओं को रोकने में असमर्थ हो गई। शेंग यू ने शांति से उन्हें बताया कि सभी सामान्य सैनिक अपने खून और जीवन से मानव क्षेत्र की रक्षा कर रहे थे, अपने परिवारों की रक्षा के लिए अपने जीवन की कीमत चुकाने को तैयार थे और गठबंधन पर बोझ बनने के बजाय खुद को मारना पसंद कर रहे थे। समसारा की पवित्र बेटी, एक अतुलनीय प्रतिभाशाली व्यक्ति के रूप में क्या वह घायलों के लिए इन क्षेत्रों में रह सकती थी? किसी दुश्मन की हत्या करने का मतलब है कि आपकी तरफ से हमला करने वाला एक कम दुश्मन है, जिसका मतलब है कम घायल और विकलांग। इसके बजाय उसे अपनी ताकत का इस्तेमाल युद्ध के मैदान में करना चाहिए। जब तक राक्षस यहाँ है, त्रासदियाँ समाप्त नहीं होंगी। जैसे ही कयर एक्सोर्सिस्ट माउंटेन दर्रे के मुहाने पर खड़ी थी, उसके दिल में भरा डर पूरी तरह से नफरत और घृणा में बदल गया था और डेथ स्किथ में हत्या की भावना एक बार फिर उतर आई थी। जैसे ही गरजदार काली आकृति दौड़ी, बड़ी संख्या में निम्न श्रेणी के राक्षस टुकड़े टुकड़े हो गए। कयर बिल्कुल एक काले भूत की तरह था जो वहां दिखाई देता था जहां दुश्मन सबसे अधिक केंद्रित था और स्थिति सबसे खतरनाक थी। वह जहां भी गुजरी, डेथ स्किथ ने उसके सामने आने वाली हर चीज को बहा दिया। उसके हाथों न जाने कितने राक्षस मर गए। बजना। डेथ स्किथ क्षैतिज रूप से बह गया था, जो गहरे सुनहरे विद्युत प्रकाश के समान दिखाई दे रहा था। कय्यर का शरीर आखिरकार रुक गया और उसकी नजरें गहरे सुनहरे रंग की चमक बिखेर रहे एक शक्तिशाली दानव पक्षी पर केंद्रित हो गईं। ये दानव पक्षी साधना में कम से कम सातवें चरण पर पहुंच गया। कय्यर पर अपने तेज भाले की ओर इशारा करते हुए वह पूरी तरह से प्रकाश से घिरा हुआ था। अपनी पीठ पर पंख फड़फड़ाते हुए वह एक्सोर्सिस्ट माउंटेन दर्रे के करीब उड़ गया। कय्यर की आंखों में एक ठंडक चमक उठी और अगले ही पल वह गायब हो गई। भयानक हत्या के इरादे से आसपास का वातावरण अंधकार में हो गया और डार्क गोल्डन दानव पक्षी ने लगभग तुरंत ही अपनी तलवार उसकी पीठ में घोंप दी।
डिंग, बाम डैम, ये गहरा सुनहरा भाला इंसानों के एक पौराणिक हथियार की शक्ति के काफी करीब था। लेकिन जेट ब्लैक ब्लेड के किनारे के खिलाफ उसे टोफू की तरह काटा गया था और ब्लैक स्कैथ ने उसके कंधे तक अपना रास्ता बना लिया, जिससे पूरा शरीर दो हिस्सों में कट गया। तभी कयर की आकृति पुनः प्रकट हुई। सातवें चरण पर होने के अलावा दानव पक्षी उसकी नज़र में कोई खतरा नहीं था। उसकी आक्रामक शक्ति बहुत अधिक थी, क्योंकि लोंग हाओचेन सातवें चरण में रहते हुए भी टूटा नहीं था, उन राक्षसों को एक तरफ छोड़ दिया। मेस दानव पक्षी का सिर काटने के तुरंत बाद उसे अचानक खतरे का एक अवर्णनीय एहसास हुआ और उसने अपना चेहरा दानव शिविर की दिशा की ओर मोड़ लिया। उस दिशा से प्रकाश की कम से कम सैकड़ों किरणें संघनित होकर सीधे कयर की दिशा में चली गईं। प्रकाश की इन किरणों ने एक विशाल स्थान को कवर किया, इस हद तक कि कयर की गति के साथ भी वह चकमा देने के लिए समय पर नहीं पहुंच पाए। इतना ही नहीं, प्रकाश की इन किरणों के अलावा आग के बड़े बड़े गोले भी तेजधार की तरह निकल रहे थे। बिल्कुल स्पष्ट, वह दानव पक्षी सिर्फ चारा था। एक्सोर्सिस्ट माउंटेन पास की सीमा से बाहर निकाले जाने के बाद उसे एक आश्चर्यजनक हमले का सामना करना पड़ा, जो दानव नेत्र सैनिकों और उग्र दानवों के बीच मिलन से आया था। उनमें से कम से कम 200 लोग थे जिन्होंने कयर के प्रकट होने के ठीक बाद हमला किया था। कयर ने पहले ही एक्सोर्सिस्ट सिटी क्षेत्र में कई बार उत्पात मचाया था और हर बार जब वह प्रकट होती थी तो राक्षस अत्यधिक खतरे में होते थे। छठे चरण या उससे ऊपर के शक्तिशाली लोगों की संख्या जो उसके हाथों मारे गए, पहले से ही सौ के करीब थे, जिनमें आठवें चरण के तीन भी शामिल थे। इस तरह की क्षति ने बहुत पहले ही शैतानों का ध्यान आकर्षित किया और साथ ही उसे महान सैन्य गौरव भी दिया। इन अतिरिक्त अंधेरे मौलिक हमलों के सामने कयर ने थोड़ी सी भी घबराहट नहीं दिखाई। झुककर बैठने की स्थिति में वह तुरंत धुंध भरी काली धुंध से घिर गई। डेथ गॉड स्किथ को उसके सिर के ऊपर उठाया गया और उसने अचानक तड़कने की हरकत की। अध्याय 522 अप्रत्याशित आक्रमण। कयर का संकट भाग तीन। ठीक है, कयर ने इसे चकमा नहीं दिया, बल्कि एक सरल चाल चली। कोई स्पष्ट रूप से देख सकता था कि जैसे ही डेथ गॉड की स्किथ जमीन पर पहुंची, कयर अपने हथियार के साथ अचानक गायब हो गई। इसके ब्लेड के किनारे से केवल एक विशाल प्रक्षेपण ही बचा था। उसके चारों ओर का आकाश अचानक विकृत हो गया और बड़ी मात्रा में आने वाली जादुई बिजली विकृतियों के कारण सभी दिशाओं में बिखर गई और उसी समय जैसे विशाल ब्लेड ने आकाश को छेद दिया, उसने हवा में अन्य सभी प्रक्षेपियों को खदेड़ दिया। यह मृत्यु देवता स्किथ की शक्ति थी। हालांकि कयर केवल सातवें चरण पर थी, वह उस पर भरोसा करके सभी दुश्मनों के हमलों को प्रभावित करते हुए एक छोटी सी सीमा में एक डोमेन जैसी शक्ति तैनात कर सकती थी।
डेथ गॉड्स कित में कई विशेषताएँ थीं, जिनमें से सबसे शक्तिशाली थी अत्यधिक शक्ति और पवित्रता। प्रचंड शक्ति उतनी ही शक्तिशाली है जितनी लगती है। यह मृत्यु की एक तीव्र आभा है जो दरांती के सामने आने वाले किसी भी जादू को बलपूर्वक प्रतिकर्षित और निष्प्रभावी कर देती है। कईयर की आकृति फिर से प्रकट हुई, जिसमें आत्मा के पंखों की एक जोड़ी थी जो पहले की तुलना में बहुत बड़ी हो गई थी, और उसे वापस शहर के प्रमुख स्थान पर ले गई। हालाँकि वह वास्तव में नीचे इकट्ठे हुए इन जादू टोने वाले राक्षसों को मारना चाहती थी, लेकिन उसके कारण ने उसे बताया कि यह एक अच्छा विचार नहीं था। जैसे ही कयर शहर के मुख्य भाग की ओर मुड़ने वाली थी, वह अचानक रुक गई। तुरंत उसे एक प्रकार का चिपचिपा एहसास हुआ, जो वास्तव में असुविधाजनक था। वह सुस्त महसूस कर रही थी और उसे ऐसा महसूस हो रहा था जैसे उसकी आध्यात्मिक ऊर्जा लगातार संकुचित हो रही थी। क्या हो रहा है या? कय्यर को बहुत आश्चर्य हुआ और उसने सहज रूप से अपनी आध्यात्मिक ऊर्जा मृत्यु के देवता स्कित में डाल दी। और मृत्यु ठीक उसी क्षण उसके माथे की ओर इशारा करते हुए एक काली बिंदी देखी जा सकती थी। ये काला बिंदु मानव आँख के लिए अदृश्य होने की सीमा तक अत्यंत तेज था। इसके अलावा कयर प्रतिबंधित स्थिति में था और उसके खिलाफ बचाव पर पूरी तरह से ध्यान केंद्रित करने में असमर्थ था। दुश्मन की ओर से एक आश्चर्यजनक हमला। ये कयर का पहला विचार था, लेकिन जो सबसे आश्चर्यजनक था वह ये था कि उसकी धारणा और डेथ गॉड्स कित की हत्या की भावना वास्तव में इस दुश्मन की उपस्थिति का पता लगाने में सक्षम नहीं थी। यह विचार उसके दिमाग में कौंध गया और वह केवल रक्षात्मक मुद्रा में डेथ गॉड्स कित का इस्तेमाल कर सका। डिंग! एक गगनभेदी ध्वनि के साथ कयर को ऐसा लगा मानो उस पर किसी विशाल हथौड़े से हमला किया गया हो और उसके मुँह और नाक से खून टपकने लगा। हालाँकि यह डेथ गॉड्सकित की तेज धार थी जिसका उपयोग किया गया था, ये दुश्मन के हमले को रद्द करने के लिए पर्याप्त था, लेकिन फिर भी पर्याप्त आध्यात्मिक ऊर्जा के उस शक्तिशाली प्रहार को संभवतः उस तरह से बेअसर नहीं किया जा सकता था। कईयर पूरी तरह से अपने अंतर्ज्ञान से निर्देशित थी और ऐसा लग रहा था कि उसने डेथ गॉड्सकित को पकड़ने वाले अपने हाथों की सारी संवेदना खो दी है। सबसे भयानक बात तो ये थी कि इतना भयानक झटका सहने के बाद भी उसका शरीर उड़ नहीं पाया, बल्कि उसी चिपचिपी अनुभूति के साथ यहीं अटका रह गया। और दुश्मन का दूसरा हमला पहले से ही आ रहा था। कय्यर अत्यंत संकट की स्थिति में था। पिछले हमले से उसने ये निर्धारित कर लिया था कि उस पर हमला करने वाला दुश्मन नौवें चरण का पावर हाउस था। केवल नौवें चरण के बिजलीघर की आध्यात्मिक ऊर्जा ही उसकी पकड़ से बच सकती थी और एक शक्तिशाली आक्रामक शक्ति का उत्पादन कर सकती थी, जबकि उस चिपचिपी अनुभूति के लिए वह शत्रु का क्षेत्र होना चाहिए। एक्सोर्सिस्ट माउंटेन पास पर शिंग यू इस समय कयर की गतिविधि को देख रहा था और उसने देखा कि कैसे वह अचानक रुक गई थी। उस काले धब्बे की खोज करते ही शिंग यू को एहसास हुआ कि स्थिति अच्छी नहीं थी, लेकिन ये बहुत तेजी से हुआ था। अपने साधना स्तर के बावजूद भी वह कयर को बचाने के लिए समय पर नहीं पहुँच सका। एक गगनभेदी कर्कश ध्वनि सुनाई दी, जिसने दोनों तरफ के लड़ाकों का ध्यान भटका दिया।
उन्हें ये जानकर आश्चर्य हुआ कि एक्सोर्सिस्ट माउंटेन पास सिटी की दिशा में आकाश में एक बड़ा छेद खुला था, जो कयर के किनारे तक फैला हुआ था। ये हमला नहीं हो सका। शेंग यू ने बहुत स्पष्ट रूप से समझा कि कयर निश्चित रूप से दुश्मन के इस दूसरे हमले का सामना करने में सक्षम नहीं होगा। लेकिन पूरी गति से भी वह हमले को रोकने के लिए समय पर नहीं पहुँच सका। इसलिए वह केवल दुश्मन पर अपने हमले को रोक सकता था। यदि दुश्मन का हमला कयर तक पहुँच गया तो शेंग यू की पूरी हमले की शक्ति निश्चित रूप से उसे बहुत गंभीर नुकसान पहुंचाएगी। लेकिन ठीक उसी क्षण सभी उम्मीदों के विपरीत कयर ने खुद को भाग्य के हवाले नहीं किया। उसके हाथ पहले से ही सुन्न थे, उसका शरीर राक्षस द्वारा प्रतिबंधित था, लेकिन उसके पास आत्म संरक्षण के लिए अभी भी कुछ संसाधन थे। कयर की आँखों में गाढ़ा काला रंग चमक गया, फिर उसका शरीर अचानक गायब हो गया। फिर डेथ गॉड्स के अचानक अतुलनीय रूप से सघन हत्या के इरादे से भड़क उठा। कीचड़ रहित क्षेत्र में अचानक एक छोटी सी दरार बन गई और उसका हथियार उसमें घुस गया। शेंग यू की अपेक्षाओं के विपरीत, जिस दुश्मन ने कयर पर घात लगाकर हमला किया था, उसने वास्तव में उसके हमले पर कोई ध्यान नहीं दिया और भौतिक ब्लेड प्रक्षेपण का दूसरा हमला जारी रखा, जो डेथ गॉड्स कित से टकरा गया। इस बहरा कर देने वाली टक्कर में डेथ गॉड्स कित हिंसक रूप से हिल गया, जिससे तीव्र भनभनाहट की आवाज़ें पैदा हुई। डोमेन का अतिक्रमण करने के तुरंत बाद कयर को जबरन डेथ गॉड्स कित से अलग कर दिया गया। अधिक सटीक रूप से पिछले क्षण में वह डेथ गॉड्स कित के साथ एक हो गई और उनकी दो शक्तियों को एक कर दिया। ये डेथ गॉड्स कित के पास मौजूद सबसे शक्तिशाली क्षमताओं में से एक थी। अंदर एक छोटी सी जगह मौजूद थी, जहाँ कयर संकट के समय छिप सकती थी और दुश्मन के शक्तिशाली हमलों से बचने के लिए उपयोगी थी, अपने शरीर की रक्षा के लिए डेथ गॉड्सकित की कठोर सामग्री पर निर्भर थी। ये केवल इस क्षमता के अस्तित्व के कारण है कि शेंग यू तब शांत महसूस कर सका जब उसने कयर को युद्ध के मैदान में अनियंत्रित रूप से दौड़ने दिया। लेकिन दुश्मन का आखिरी हमला इतना शक्तिशाली था कि कयर को उसके दरांती के भीतर से गिरा दिया। कयर का चेहरा और भी पीला पड़ गया। पिछले प्रभाव से सुरक्षित रहना असंभव था, लेकिन उसके दोनों हाथ पहले ही सुन्नता से उबर चुके थे। उसके शरीर से हत्या करने का एक ठंडा इरादा निकला, जिससे आसपास का आकाश काला हो गया। एक अत्यंत प्रभावशाली काली आकृति पीछे से चमकी और आकाश में एक काली रेखा फैल गई। मृत्यु के देवता की सात कलाओं में से पहली, बचपन में मृत्यु। कय्यर ने बहुत पहले ही इस हमले पर पूर्ण नियंत्रण कर लिया था। जैसे ही मौत की भयानक आभा फूटी, आसपास का आकाश अचानक कम हो गया, जिससे उस दुश्मन की उपस्थिति प्रकट हो गई जिसने आकाश से उस पर हमला किया था। यह एक ऐसा शत्रु था जो पतला और इंसान जैसा दिखता था। उनकी आकृति एक भ्रम जैसी लग रही थी, लेकिन उनके प्रकट होने के बाद उनके पूरे शरीर से रहस्य का आभास होने लगा।
शेंग यू के हमले को बीच हवा में ही रोक दिया गया। एक विशाल संघर्ष के बीच एक शानदार दुश्मन सामने आया था, जिसके साथ शेंग यू बहुत परिचित था। वह बावनवें दानव देवता बनिंग लान एलो के बनिंग लान कबीले के नेता थे। लेकिन इस भिड़ंत में एलोसेर को बड़ी क्षति हुई। उसकी छाती पर 10 सेंटीमीटर से अधिक लंबा निशान रह गया था, लेकिन शेंग यू का पूरी शक्ति से हमला अवरुद्ध हो गया था। अकेले एलोसेर को यह उम्मीद नहीं थी कि उसका साथी कय्यर को मारने में विफल रहेगा, बल्कि उसे जवाबी हमले का सामना करना पड़ेगा। एक तेज धात्विक ध्वनि के साथ काला दानव बुरी तरह कांपने लगा, जबकि उसके बाएँ हाथ में मौजूद हथियार टुकड़ों में बिखर गया, लेकिन इस महत्वपूर्ण क्षण में उसका शरीर दो हिस्सों में विभाजित हो गया, दोनों में से एक धूल में बदल गया, जबकि दूसरा हिस्सा नष्ट हो गया। 50 मीटर से अधिक पीछे खदेड़ दिया। यह एक कौशल था जिसे सोच समझकर भागने के लिए डिजाइन किया गया था, जिसका उपयोग बचपन में मृत्यु का मुकाबला करने के लिए किया जाता था। स्पष्ट रूप से दुश्मन ने कयर के डेथ गॉड स्किथ का सामना करने की हिम्मत नहीं की। ऐसा नहीं था कि कयर की ताकत उसके लिए खतरा थी, बल्कि डेथ गॉड स्किथ की शक्तिशाली शुद्धिकरण शक्ति थी। निकासी। दूर जाने से पहले काले दानव ने धीमी आवाज में चिल्लाया और आकाश में गायब हो गया। उग्र सिंह अलोकेर ने भी उसका पीछा किया, मुड़कर और एन एक अग्नि उल्का के निकट कुछ, जो राक्षसों के मुख्य शिविर की ओर वापस जा रहा है। शेंग यू ने उनका पीछा नहीं किया, बल्कि अपनी परपोती की रक्षा के लिए सावधानी बरतते हुए कय्यर की तरफ दौड़ पड़ी, क्योंकि वह ध्यान से आसपास की सफाई कर रही थी। इसमें कोई संदेह नहीं है कि ये दो दिव्य देवता थे जो कयर पर घात लगाने आए थे। उसे निष्प्रभावी करने के लिए राक्षस इस हद तक चले गए कि दो राक्षस देवताओं ने हाथ मिलाकर एक आश्चर्यजनक हमला किया और ये लगभग सफल रहा। कय्यर हवा की बड़ी बड़ी साँसें ले रहा था। दुश्मन के अचानक हमले को रोकने और सेवन डेथ गॉड आर्ट्स का उपयोग करने से उसे अत्यधिक तनाव हुआ, जिससे वह घायल अवस्था में आ गई। जैसे ही शेंग यू कय्यर की हालत को देखने के लिए तैयार हुई, अचानक उसकी आंखों में एक चौंकाने वाला भाव आया। ऐसा इसलिए था क्योंकि दूर एक सुनहरी रोशनी उसके क्षेत्र की ओर उड़ रही थी। लेकिन उसका लक्ष्य एक्सोर्सिस्ट माउंटेन पास नहीं था, बल्कि बनिंग लान एलोकर का भागने का मार्ग था। ये सुनहरी रोशनी बहुत तेज थी और इसकी चकाचौंध कर देने वाली पवित्र उपस्थिति से ऐसा प्रतीत हो रहा था मानो सूर्य आकाश से गिर रहा हो। इसकी शानदार चमक ने पूरे क्षेत्र को रोशन कर दिया, जिससे राक्षस और मानव शक्तियां आश्चर्यचकित हो गईं, जो आने वाली सुनहरी रोशनी पर अपनी आंखें केंद्रित करने से खुद को रोक नहीं सके। प्रकाश के एक मंद बिंदु से यह एक मानव छाया का आकार लेना शुरू कर दिया और जब यह एलोकेर से लगभग 100 मीटर की दूरी पर पहुंचा तो इसने दोलनशील नारंगी विकिरण का विस्फोट छोड़ दिया।
एक नारंगी टॉवर ढाल को स्पष्ट रूप से देखा जा सकता है जो एलोसर की दिशा में हमला करने के लिए आया था। शेंग यू की आँखें एक सेकंड के लिए चौड़ी हो गईं। इस दौरान उसने कै को वापस इशारा किया। एलोकर की हालत काफ़ी खराब थी। अपनी पोती को बचाने के उद्देश्य से शेंग यू के पिछले चौतरफा हमले का विरोध करना इतना आसान नहीं था। नौवें चरण के दानव देवता होने के बावजूद, उनकी बावनवीं रैंक दानव देवताओं के बीच उनकी सबसे कम साधना की ओर थी। उनकी आध्यात्मिक ऊर्जा नौवें चरण के निचले चरणों में एक मानव के बराबर थी, परिणामस्वरूप शेंग यू से कम थी। और निस्संदेह, एक बड़े अंतर ने उनके हथियारों को अलग कर दिया। अध्याय 523 काउंटर किल भाग एक। शेंग यू के विस्फोटित स्पिरिट माउंटेन ने न केवल एलोकर के शरीर की सतह को घायल कर दिया, बल्कि शेंग यू की आध्यात्मिक ऊर्जा की मृत्यु आभा उसके शरीर में प्रवेश कर गई और उसे ठीक होने के लिए कम से कम दस दिन से डेढ़ महीने तक की आवश्यकता हुई। पीछे हटने के बाद और मुख्य शिविर के रास्ते में एलोसेर को अचानक एक विशाल पवित्र आभा का आगमन महसूस हुआ और यह स्पष्ट रूप से उस पर निशाना साध रही थी। प्रकाश की वह आभा क्या है? ये सीधे ओझा शहर से आया था। एलोकेर पूरी तरह से चकित था और विस्तार के साथ जाने की हिम्मत नहीं कर पाया। उनके शरीर से अचानक एक जबरदस्त आग निकली और वह उनके चारों ओर टकरा गई, जिससे आध्यात्मिक ऊर्जा की तेज लहरें निकलने लगीं। उसके दाहिने हाथ में एक आरी के आकार की लंबी तलवार दिखाई दी, जिसका लक्ष्य अचानक आने वाले दुश्मन को काटना था। एलोकेर मूल रूप से दोहरी तलवारों का उपयोग कर रहा था, लेकिन उसकी दूसरी लंबी तलवार शेंग यू द्वारा नष्ट कर दी गई थी। यहाँ तक कि दानव देवताओं के पास भी आवश्यक रूप से शक्तिशाली हथियार नहीं होंगे। मुझे उन्हें बार बार बदलना पड़ता था। लॉन्ग स्वॉर्ड्स की वह जोड़ी निम्न पौराणिक स्तर पर थी और शेंग यू के महाकाव्य स्तर पर खंजर की जोड़ी की तुलना में उसकी शक्ति में बड़ा अंतर था। क्षण भर में वह विशाल ढाल ऑरेंज एलोसेर पर हमला करने ही वाला था। वह अचानक रुक गया और तुरंत एलोसेर को आश्चर्य से पता चला कि उसके प्रतिद्वंद्वी की ढाल से एक बेहद तेज आभा फूट रही है। वह अत्यंत प्रबल मानसिक शक्ति उसके शरीर को नहीं बल्कि उसके मानस को लक्षित कर रही थी। एलोकेर को चक्कर आ रहा था, क्योंकि तेज मानसिक शक्ति ने उसके पूरे दिमाग को अस्त व्यस्त कर दिया था। ऐसी परिस्थितियों में उसका बनिंग सॉटूथ ब्लेड तुरंत बहुत कमजोर हो गया। टकराना, जवाब में नारंगी चमक टकराए। इस हिंसक झड़प के दौरान वह सुनहरी छाया दिखाई देने लगी। एक भयंकर झड़प में वह एलोसेर से नहीं हारा, दोनों पक्षों ने एक दूसरे को खदेड़ दिया। लेकिन एलोसेर की हालत काफी खराब दिख रही थी। जब नारंगी ढाल उसके हथियार से टकराए, हालाँकि प्रतिद्वंद्वी के पास बहुत ताकत थी, लेकिन उसकी खेती अप्रतिरोध्य नहीं थी। लेकिन जिस चीज ने संतुलन तोड़ा वह अविश्वसनीय पवित्रता के प्रकाश सार का विस्फोट था जो ढाल के अंदर से निकला था। वह वास्तव में एक हल्का तत्व स्पिरिट माउंटेन था। एलोकेर मूल रूप से घायल हो गया था, लेकिन अचानक ऐसा झटका लगने से चोट स्वाभाविक रूप से और भी बदतर हो गई।
आग की लपटें उसके नीचे तक भड़क उठी और लगातार पूरे आकाश में फैल गईं। हालाँकि, अपने आश्वासन के अनुसार, वह स्पष्ट रूप से देख सकता था कि एक शानदार स्टारलाइट यूनिकॉर्न पर सवार इस पूरी तरह से सशस्त्र शूरवीर के पीछे एक जेट काली छाया चमक रही थी। ये वह दानव बिजलीगर था जिसने एलोसर के साथ कयर पर हमला किया था। पिछली झड़प के बाद उन्होंने एक बार फिर दुश्मन पर छिपकर हमला बोला था। उस पूरी तरह से सशस्त्र शूरवीर को स्पष्ट रूप से इसकी उम्मीद थी। अचानक अपनी स्थिति पीछे खिसकते हुए उसकी आँखें क्षितिज पर घूम गईं। डिंग! जैसे ही नारंगी शूरवीर के पूरे शरीर ने एक शानदार चमक छोड़ी, एक कर्कश ध्वनि उत्पन्न हुई, जो अपने स्टारलाइट यूनिकॉर्न के साथ खुद को वापस प्रेरित कर रही थी। उसकी ढाल ने भी नारंगी चमक के साथ एक विस्फोट छोड़ा, जो एक स्पष्ट संकेत था कि उसके लिए इस हमले को झेलना इतना आसान नहीं था। लेकिन ठीक इसी समय एलोसेर ने अपना मुँह पूरा खोला और वहाँ से काले गोले दागे। मौके का फ़ायदा उठाने में एक हत्यारे से ज़्यादा माहिर कोई नहीं होगा। और यह जगह हत्यारों के मुख्यालय से ज़्यादा कुछ नहीं थी। हत्यारे के मंदिर के नेता के रूप में शेंग यू इसे कैसे नहीं समझ सकते थे। जबकि शक्तिशाली गोल्ड मोल्टेन आर्मर नाइट ने दो राक्षस देवताओं का ध्यान आकर्षित किया, शेंग यू ने बहुत पहले ही खुद को पूरी तरह से छुपा लिया था। टेंपल अलायंस में एक हत्यारे और एक शूरवीर के बीच समन्वय एक लंबी परंपरा थी। इस प्रकार, जैसे ही एलोकर उस गोल्ड फाउंडेशन नाइट से टकराया, शेंग यू को नहीं पता था कि चीज़ें कैसे होंगी, लेकिन उसे इस बात का अंदाज़ा था कि यह नाइट निश्चित रूप से एक आश्चर्यजनक हमले का अवसर पैदा करेगा। और इस तरह चीज़ें सामने आईं। गोल्ड फाउंडेशन नाइट द्वारा एलोसर के मानस में छोड़ी गई शक्तिशाली तलवार के इरादे ने उसके घाव को बढ़ा दिया और वह अपने सहयोगी को नाइट पर घात लगाते हुए देखने से निश्चिंत हो गया। इस सबने उसे इस पल में कमज़ोर बना दिया। शेंग यू का हमला राक्षस हत्यारे की तुलना में थोड़ा धीमा था, लेकिन गति में इस अंतर ने घातक परिणाम उत्पन्न किया। टकराना, उग्र शेर दानव आवंटनकर्ता ने एक भयानक चीख निकाली। एक दानव देवता का शरीर निश्चित रूप से कठोर था, इस हद तक कि शेंग यू की पूरी ताकत भी उसके शरीर को नहीं काट सकती थी। लेकिन उसकी छाती में एक तिहाई मीटर व्यास का एक छेद दिखाई दिया। ये एक ऐसा घाव था जो जानलेवा लग रहा था। हालाँकि शेंग यू ने उसे जाने देने की योजना नहीं बनाई थी। इसी बीच उसके दूसरे खंजर ने एलोकेर के सिर के पिछले हिस्से में जोरदार वार कर दिया। एक दानव देवता की जीवन शक्ति अविश्वसनीय थी, विशेषकर उसके दानव देवता स्तंभ के आसपास। इसलिए उसे दुश्मन को पूरी तरह से मारना था, ये गारंटी देने के लिए कि वह फिर से नहीं उठेगा। एलोकेर की मौत काफी दुखद थी। उसने बिल्कुल भी यह उम्मीद नहीं की थी कि उसके आश्चर्यजनक हमले का अंत जवाबी हत्या के रूप में होगा, यहाँ तक कि उसे घातक चोटें लगने से पहले अपने राक्षस देवस्तंभ की ताकत उधार लेने का समय भी नहीं दिया।
जब तक विस्फोटक हमला उसके सिर के पीछे तक पहुँचा, उसके बचने की आखिरी उम्मीद भी खत्म हो गई। शेंग you long हाओचेन के समूह की तुलना में कहीं अधिक अनुभवी था और वह उस स्थिति में बेहद सहज था। एलोकेर की मृत्यु के बाद उसके दानव देवता के मुकुट को दूर जाने का समय न देते हुए शेंग यू की आध्यात्मिक ऊर्जा से एलोसेर का शरीर घायल हो गया था। उसकी शक्ति के दमन के कारण दानव देवता मुकुट भागने में असमर्थ था और एक और जलता हुआ शेर दानव भगवान शायद ही उनके रैंकों में फिर से प्रकट होगा। दानव देवता स्तंभ को अपनी शक्ति वापस पाने और नए उत्तराधिकारी को चुनने के लिए किसी अन्य दानव देवता के बीज को अंकुरित करने में कम से कम एक वर्ष लगेगा। लेकिन अगर दानव देवता का मुकुट वापस आ जाता है तो वह लगभग तुरंत ही एक उत्तराधिकारी की खोज करने में सक्षम हो जाएगा और एलोकेर की शक्ति का एक हिस्सा उसे सौंप देगा। जिसके बारे में बात करते हुए, जब उन्होंने एंड्रोमेलियस की हत्या की तो दानव देवता का मुकुट हाओयू ने खा लिया था, इसलिए लॉन्ग हाओचेन को नहीं पता था कि इसका क्या होगा। जिस क्षण शेंगयू के घातक हमले जारी किए गए, आकर्षक नारंगी ढाल ने एक बार फिर हत्यारे दानव देवता को अवरुद्ध कर दिया, जिससे वह जलते हुए शेर दानव देवता को बचाने से बच गया। इसके बावजूद कि इसे कैसे देखा जा सकता था, ये सब एक झटके में घटित हो गया था। कईयर के विरुद्ध दो राक्षस देवताओं द्वारा किए गए आश्चर्यजनक हमले से लेकर एलोसर की मृत्यु तक पलक झपकते ही कुछ पल बीत गए थे। यह उनका सहयोग करने का पहला मौका था, लेकिन इतने अच्छे परिणाम देने के लिए उनके पास एक निराकार आपसी समझ थी, जिसमें सही मात्रा में विश्वास और एकजुटता थी। गोल्ड फाउंडेड नाइट अपने स्टारलाइट यूनिकॉर्न पर सवार था और लगातार आकाश में पीछे हट रहा था। हर बार जब इसे पीछे धकेला गया तो नारंगी रोशनी में चमक आ गई और ढाल ने दैवीय बाधा के माध्यम से आने वाले हमलों को रोकना जारी रखा। गार्जियन नाइट व्यवसाय में उनकी महारत पूरी तरह से सफल रही। यद्यपि शत्रु के प्रत्येक हमले से उसकी आध्यात्मिक ऊर्जा बड़ी मात्रा में नष्ट हो गई, फिर भी वह आवश्यक समय तक इसे जारी रखने में सफल रहा। दुश्मन के पास और अधिक विनाशकारी हमले की तैयारी करने का समय नहीं था, और वह केवल असहाय रूप से शेंग यू द्वारा एलोकेर को मारे जाने के दृश्य को देख सकता था। राक्षस शिविरों में बहुत दूर, burning lion demon god pillar एलोसर सात अन्य की तरह ही चमक रहा था, लेकिन एक्सोर्सिस्ट पर्वत के पास की तरफ आकाश अचानक विकृत हो गया और एक विशाल हत्या की भावना एक महान के आकार में फैल गई जाल जो राक्षस देवताओं के रास्ते में आ गया। वह काला छायाचित्र जो गोल्ड फाउंडेशन नाइट पर हमला कर रहा था, वापस चमक गया और आकाश में उड़ गया और पूरी तरह से गायब हो गया। युद्ध क्षेत्र का ये भाग माउंटेन पास के करीब था। ओझा, इसलिए कातिलों के मंदिर से आने वाली सेनाएँ राक्षस देवताओं की तुलना में तेजी से आ रही थीं। यदि वह अभी नहीं गया तो उसे भी एलोसर के समान ही भाग्य भुगतना पड़ सकता है। उन्होंने यह नहीं सोचा था कि नौवें चरण का पावरहाउस युद्ध में अविश्वसनीय रूप से लंबे समय तक बना रह सकता है। किसी की ताकत जितनी अधिक होगी, लड़ाई में खतरा उतना ही अधिक होगा।
दानव भालू दानव गॉड वेलेफोर जैसी बेतुकी रक्षात्मक शक्ति वाले लोगों को छोड़कर नौवें चरण के बिजलीघरों के जीवन और मृत्यु का अनुमान अक्सर उनके बीच झगड़े की स्थिति में लगाया जाता था। अपनी ढाल पीछे खींचते हुए उस गोल्ड फाउंडेशन नाइट ने कुछ लार थूकते हुए कराह निकाली। हत्यारे राक्षस देवता के लगातार हमले का विरोध करना आसान बात नहीं थी। यदि उसके पास पर्याप्त आध्यात्मिक ऊर्जा का समर्थन करने के लिए महाकाव्य स्तर पर स्टारलाइट यूनिकॉर्न और उसका गोल्ड पिघला हुआ कवच नहीं था, भले ही उसकी रक्षा स्पिरिट माउंटेन स्थिति में रखी गई हो, उसकी आध्यात्मिक ऊर्जा एक उन्नत अंतिम रक्षा को बनाए नहीं रख सकती थी। तीन से अधिक हिट ले। एक बनाम एक की स्थिति में ये गोल्ड फाउंडेशन नाइट निश्चित रूप से हार गया होता, अगर उसने भागने पर विचार किए बिना मौत से लड़ने का फैसला किया होता। वह और शेंग यू अभी तक पीछे नहीं हटे, केवल दूर से चमक रहे दानव देव स्तंभों को देख रहे थे, क्योंकि उनके चारों ओर हवा में विकृतियां मजबूत हो गई थीं, लेकिन एक भी आकृति दिखाई नहीं दी। बनिंग लान एलोकेर की लाश शेंग यू द्वारा पुनः प्राप्त की गई थी। एक दानव देवता का मुकुट एक वास्तविक खजाना था, जो कम से कम तीन वर्षों के लिए जादुई तोप की आपूर्ति कर सकता था, या महाकाव्य स्तर पर उपकरण का एक टुकड़ा बनाने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता था। वो वो पीछे हटने का बिगुल बज गया और आक्रामक बड़ी राक्षस सेना तुरंत सामूहिक रूप से पीछे हट गई। इसके अलावा सात दानव देव स्तंभ जो जगमगा रहे थे, वे भी काले पड़ने लगे। हाँ हाँ, शेंग यू ने जोर से हंसते हुए कहा, यह अच्छा लगता है। इस बूढ़े आदमी ने आखिरकार अपनी सारी संचित नाराजगी बाहर निकाल दी। शेंग यू का स्वभाव गुस्सैल था और उसने पूरे समय खुद को दबाए रखा था, क्योंकि कोई भी पक्ष अत्यधिक पैमाने पर हताहत होने के डर से नौवें चरण के शक्तिशाली लोगों को युद्ध में शामिल करने की इच्छा नहीं रखता था। इसलिए नौवें चरण की शक्तियां केवल एक दूसरे के खिलाफ खड़ी होंगी, लेकिन फिर भी उन्हें लड़ाई में शामिल होना होगा। इसलिए भले ही वह चिंतित था, वह कोई कदम उठाने की पहल नहीं कर सका और उसने शहर की रक्षा भी शेंग लिंगक्सिन की देखभाल में छोड़ दी थी। अब तक ये वीर हत्यारा वरिष्ठ अपनी ताकत लगाने में असमर्थ महसूस करता था, जो वास्तव में एक अप्रिय भावना थी। अध्याय 524 काउंटर किल भाग दो। कईयर को निशाना बनाने वाले अचानक हुए आश्चर्यजनक हमले ने इसे उसका पहला व्यक्तिगत कदम बना दिया और संयोग से उसकी प्रतिक्रिया काफी तेज थी, अन्यथा कयर को वास्तव में एक दुखद भाग्य का सामना करना पड़ता। डेथ गॉड स्किथ निश्चित रूप से बहुत शक्तिशाली था, लेकिन आध्यात्मिक ऊर्जा में अंतर के कारण हथियार की शक्ति को पूरी तरह से उजागर करना असंभव हो गया। अधिक सटीक रूप से कहें तो हथियार जितना अधिक शक्तिशाली होगा, उसे अपनी वास्तविक शक्ति प्रदर्शित करने के लिए उपयोगकर्ता से उतनी ही अधिक ताकत की आवश्यकता होगी। कार्रवाई का अगला तरीका शेंग यू की आंखों को भी अवास्तविक लगा। राक्षसों के पूरे इतिहास में एलोकर संभवतः मरने वाला सबसे आसान राक्षस देवता था। एलोकेर की मौत सिर्फ इसलिए नहीं हुई थी गोल्ड फाउंडेशन नाइट की रुकावट और शेंग यू के आश्चर्यजनक हमले के कारण, लेकिन उसकी तैयारी की कमी के कारण भी। फिर भी ये सब बहुत जल्दी हुआ, अन्यथा उसने बस अपने दूर के राक्षस देवता स्तंभ को बुलाया होता और शेंग यू के हाथों नहीं मरता। लेकिन दुर्भाग्य से इस दुनिया में सब कुछ उचित नहीं था।
धन्यवाद बंधु, युद्ध की ये लूट आपकी होनी चाहिए। शेंग यू ने बिना किसी कंजूसी के एलोकेर की लाश को गोल्ड फाउंडेशन नाइट को सौंप दिया। गोल्ड फाउंडेशन नाइट ने सिर हिलाया, नमस्ते, वरिष्ठ। मैं ये स्वीकार नहीं कर सकता। नाइट टेंपल के अंतरिम पवित्र शूरवीर नेता और बारहवें गोल्ड नाइट आपको रिपोर्ट करते हैं। कोई गलती नहीं थी, ये व्यक्ति जिसने दो दानव देवताओं को रोका और जलते हुए शेर दानव देवता को मारने का अवसर बनाया, वह कोई और नहीं बल्कि लॉन्ग हाओचेन था। मूल रूप से लॉन्ग हाओचेन और हान you exorcist mountain pass की ओर जा रहे थे। लेकिन जब वे अभी भी काफ़ी दूर थे, लॉन्ग हाओचेन की इंद्रियों ने पाया कि वहाँ लड़ाई हो रही है। उसने हान यू को एक्सोर्सिस्ट माउंटेन दर्रे की ओर जाने के लिए कहा, जबकि वह ऊंचाई पर सवारी कर रहा था, ये देखने के लिए कि क्या उसकी कहीं भी ज़रूरत हो सकती है। हालाँकि उन्होंने लॉन्ग तियानयिंग के मिशन को बहुत दिल से नहीं लिया, लॉन्ग हाओचेन अपनी क्षमता के सर्वोत्तम उपाय से अधिक से अधिक योगदान अंक अर्जित करना चाहते थे। एक्सोर्सिस्ट माउंटेन पास के आसपास के क्षेत्र पर अपना ध्यान केंद्रित करने के बाद उन्हें लगभग तुरंत कयर लड़ाई के बारे में पता चला। डेथ गॉड की स्किथ ने उन्हें सबसे सीधा संकेत दिया। लॉन्ग हाओचेन इस खबर से वास्तव में खुश थी और जब उस पर अचानक हमला हुआ तो वह उसके साथ शामिल होने के लिए तैयार थी। कार्रवाई का अगला तरीका सरल था। स्टार किंग के साथ पूरी तरह से एकजुट होकर लॉन्ग हाओचेन सबसे तेज गति से दौड़ा, ठीक उसी तरह जैसे कोई उल्का युद्ध के मैदान से गुजर रहा हो। कईयर के सामने आए तात्कालिक संकट के कारण उसे बचाने के लिए आने में बहुत देर हो चुकी थी। बेहद चिंतित लॉन्ग हाओचेन ने पहले ही अपनी सारी ताकत लगा दी थी। कई वर्षों के युद्ध का अनुभव करने के बाद उनमें युद्ध के मैदान पर भविष्यवाणी करने की अच्छी क्षमता थी। कईयर को अच्छी तरह से और दो राक्षस देवताओं को पीछे हटते हुए देखकर उसने दुश्मनों से वापस आने का एकमात्र रास्ता चुना। इस प्रकार जलते हुए शेर दानव भगवान की हत्या का दृश्य घटित हुआ। ब्रदर के रूप में शेंग यू की अपील ने लॉन्ग हाओचेन को लगभग जोर से चीखने पर मजबूर कर दिया। वह एक बूढ़े आदमी को बरगला रहा था, इसलिए अपनी पहचान छुपाने की चाहत में उसने तुरंत बात बदल दी, क्योंकि यह खुद को उजागर करने का उचित समय नहीं था। लॉन्ग हाओचेन की आवाज़ और भाषण सुनकर शेंग यू को तुरंत संदेह हुआ। यह आवाज़ काफी जानी पहचानी थी, लेकिन वह तुरंत इसे पहचान नहीं सका। इससे वह केवल यह अनुमान लगा सका कि यह बारहवां गोल्ड नाइट काफी युवा था। उन्हें पहले से ही पता था कि बारहवां गोल्ड पिघला हुआ कवच नाइट टेंपल के खजाने में होना चाहिए, इसलिए यह बारहवां गोल्ड नाइट एक नव पदोन्नत गोल्ड फाउंडेड नाइट होना चाहिए। वह अभी भी खुद को प्रोविजनल होली नाइट लीडर कहते थे। पवित्र शूरवीरों के नेता की स्थिति नाइट टेंपल में टेंपल लीडर और सहायक नेताओं के बाद दूसरे स्थान पर थी।
नव पदोन्नत गोल्ड फाउंडेशन नाइट द्वारा इसे कैसे रोका जा सकता था? हालाँकि, बिना शेंग कितना भी भ्रमित क्यों न हो, उसे लॉन्ग हाओचेन के प्रति कोई संदेह नहीं था, जो पहले से ही अपने कार्यों का उपयोग खुद को परखने के लिए कर चुका था। आइए पहले शहर वापस चलें। शेंग यू ने अपना हाथ लहराया और लॉन्ग हाओचेन के साथ एक्सोर्सिस्ट माउंटेन पास की ओर वापस उड़ गई, क्योंकि अत्याचारी हत्या की आत्माएँ और उतार चढ़ाव धीरे धीरे वापस आ गए। ये लड़ाई हत्यारे के मंदिर की जीत के रूप में समाप्त नहीं हुई, लेकिन एक राक्षस देवता को खत्म करने से सैनिकों का मनोबल काफी बढ़ गया। एक्सोर्सिस्ट माउंटेन दर्रे के सामने शेंग यू ने जलते हुए शेर दानव भगवान की लाश को अपने सिर के ऊपर उठाया। तुरंत ओझा शहर से जयकारों की लहर दौड़ गई। कई सैनिक तो आँसू बहाने की स्थिति तक पहुँच गए। एक्सोर्सिस्ट माउंटेन पास को चुपचाप देखते हुए क्षति के कारण पहले से ही पहचाना नहीं जा सका, लॉन्ग हाओचेन को बहुत दर्द महसूस हुआ। इस पवित्र युद्ध के कारण के रूप में उन्हें गठबंधन द्वारा कोई शिकायत नहीं दी गई थी, और फिर भी कौन जानता था कि युद्ध के मैदान में कितने सैनिक मारे गए। मैं निश्चित रूप से राक्षसों को पूरी तरह से कुचल दूँगा ताकि शेंगमो डालू महाद्वीप पर शांति फिर से प्रकट हो सके। अब और युद्ध नहीं होंगे। लॉन्ग हाओचेन ने गुप्त रूप से खुद से यह वादा किया था। इसी बीच वह धीरे धीरे एक मंत्र का जाप करने लगा। शेंग यू ने आश्चर्य से पास के लॉन्ग हाओचेन को देखा। वह महसूस कर सकता था कि इस गोल्ड फाउंडेशन नाइट से प्रकाश सार का अत्यधिक सघन उतार चढ़ाव उस स्तर तक पहुँचने लगा जो उसने पहले कभी नहीं देखा था। लॉन्ग हाओचेन की गायन आवाज बहुत कोमल थी और उनका जादू बहुत धीमा था, लेकिन उन्होंने निश्चित रूप से दक्षता नहीं खोई। कोई देख सकता था कि उसके शरीर के चारों ओर प्रकाश के असंख्य कण फूटने लगे। शेंग यू ने एक गहरी सांस ली और आभारी अभिव्यक्ति प्रकट करने से खुद को नहीं रोक सका और धीरे से टिप्पणी की, अपने आप पर बहुत अधिक दबाव मत डालो। लॉन्ग हाओचेन बेशक उसका उत्तर देने में असमर्थ था, लेकिन यह मंत्र स्पष्ट होने लगा। पर प्रकाश के छोटे छोटे कण उसके शरीर को घेरने लगे। सबसे पहले केवल एक दर्जन थे, प्रत्येक सोयाबीन के आकार तक पहुँच रहा था, मुश्किल से ध्यान देने योग्य। लेकिन जैसे जैसे उनकी संख्या बढ़ती गई, हर कोई ये देखकर आश्चर्यचकित हो गया कि उसके चारों ओर प्रकाश के गोले का आकार बनने लगा। निकट और दूर दूर से प्रकाश के एक ही प्रकार के धब्बे दिखाई दिए, जो लॉन्ग हाओचेन के क्षेत्र के चारों ओर एकत्रित हो गए और उसके चारों ओर घूमने लगे। शेंग यू ओझा शहर की विपरीत दिशा में उड़ने लगा। चूँकि यह शूरवीर एक्सोर्सिस्ट माउंटेन पास में निवेश कर रहा था, इसलिए उसे पहले उनकी सुरक्षा सुनिश्चित करनी थी। यदि राक्षसों ने अचानक हमला करने का फैसला किया तो क्या होगा? न केवल वह, बल्कि उसके आदेशों के बिना परछाइयों की एक श्रृंखला शहर से बाहर चली गई, जिससे एक्सोर्सिस्ट सिटी के आसपास के आकाश में एक सुरक्षात्मक बाधा बन गई, ताकि लॉन्ग हाओचेन की रक्षा सुनिश्चित हो सके, जैसा कि उसने जब किया था।
इस सटीक क्षण में लॉन्ग हाओचेन पूरी तरह से केंद्रित था और ऐसा लग रहा था कि वह केवल अपनी लंबी और थकाऊ गायन आवाज़ ही सुन पा रहा था, जो उसके अपराध बोध को हल्का कर सकता था। वह एक शानदार स्थिति में प्रवेश कर चुका था। जब मंत्र अभी शुरू ही हुआ था तो उनके शरीर में आध्यात्मिक ऊर्जा व्यापक रूप से बिखर गई थी। उनकी अधिकांश आध्यात्मिक ऊर्जा अंतिम युद्ध के दौरान समाप्त हो गई थी। लेकिन उसके बाद प्रकाश के सुनहरे कण उसमें विलीन होने लगे। उन्हें ये जानकर आश्चर्य हुआ कि उनके शरीर में आध्यात्मिक ऊर्जा लगातार बढ़ती जा रही थी, शांति से उनके अंदर जमा हो रही थी। उन्होंने मूल रूप से आधा ठीक होने तक गाने की योजना बनाई थी, लेकिन आधा पूरा करने के बाद बाकी स्वाभाविक रूप से जारी रहा। इस समय उसका ध्यान और इंद्रियाँ उसके अपने शरीर पर नहीं थीं, बल्कि हवा के साथ एकाकार थीं, प्रकृति और प्रकाश को आत्मसात कर रही थीं। लॉन्ग हाओचेन पहली बार इस राज्य में इल्यूसरी पैराडाइज में पहुँचे थे। ये जियाओलेई ने इसे एक दैवीय क्षेत्र के रूप में वर्णित किया था। ईश्वर एक ही समय में हर जगह और कहीं भी है। वर्तमान समय में वह एक सपेरा नहीं था, बल्कि एक संवाहक था, जो प्रकाश के सभी सार का संचालन करता था। उनके समर्थन के रूप में उनकी गहरी दयालुता थी और उनकी छड़ी के रूप में उनका दुख और समर्पण था। प्रकाश से जुड़ी सज्जनता, दयालुता, सद्भाव, त्याग, दया, क्षमा और करुणा को उन्होंने गहराई से अनुभव किया और इसी क्षण उनके मन ने उन्हें प्रकाश तत्व से एकाकार कर दिया। इस समय वह सही अर्थों में प्रकाश का वंशज बन गया था। प्रकाश की शक्ति का उपयोग कभी भी नरसंहारों के लिए नहीं किया जाना चाहिए, इसलिए भले ही लॉन्ग हाउचेन भविष्य में एक दानव देवता सम्राट श्रेणी का पावर हाउस बनने में कामयाब हो जाए, वो हमलों के समय में ऐसी चीजें करने के लिए प्रकाश के सार को बिल्कुल भी आदेश नहीं देगा। वह अभी जिस मंत्र का उपयोग कर रहा था वह क्षमा, करुणा और दयालुता की अवधारणाओं को एक के रूप में उपयोग कर रहा था, बिना किसी स्वार्थ या व्याकुलता के, और दया की भावनाओं को बढ़ाने में कोई कसर नहीं छोड़ रहा था। प्रकाश का सर्पिलाकार स्वर्ण बिंदु धीरे धीरे एक उच्च ऊंचाई पर पहुँच गया, जिसने 100 मीटर से अधिक व्यास वाले प्रकाश के एक बड़े स्तंभ का आकार ले लिया। इस समय दूर स्थित दानव शिविर के ऊपर दानव देवता के खंभे पूरी तरह से छाया हुए थे और जबरदस्त प्रकाश तत्व के प्रभाव ने सभी राक्षसों को भय से कांपने पर मजबूर कर दिया। हालाँकि वे समझ सकते थे कि यह पवित्र प्रकाश उनकी ओर निर्देशित नहीं था, एक अंधेरे संबंध वाला शैतान होने के कारण वे शायद ही अपने डर पर काबू पा सके। प्रकाश के इस सुनहरे स्तंभ के प्रकट होने के बाद किसी अन्य बड़े दृश्य के बिना। अंत में लोंग हाओचेन ने अपने मंत्र के अंतिम अक्षरों का उच्चारण किया और उसके शरीर से सात रंगों की एक रोशनी चमकी। उन्होंने और स्टारलाइट यूनिकॉर्न ने पहले ही अपनी आध्यात्मिक ऊर्जा को अपनी चरम स्थिति में वापस पा लिया था, लेकिन वे अभी भी हवा में तैर रहे थे, उनकी आँखें पहले से कहीं ज्यादा चमकदार हो गई थीं।
आसमान पूरी तरह सुनहरा था और जहाँ तक नजर जा रही थी, सब कुछ सुनहरे रंग में बदल गया था। कहीं से हल्की हल्की रोशनी की बारिश शुरू हो गई, जो धीरे धीरे गिर रही थी। जहाँ भी हल्की बारिश हुई, लोगों को एक सौम्य और सुखद एहसास हुआ, और बारिश की प्रत्येक बूंद प्रकाश की एक बहुत पतली आभा में बदल गई। हर बूंदाबांदी हल्की गर्माहट का एहसास करा रही थी। सबसे पहले, ये थोड़ी सी गर्मी वास्तव में ध्यान देने के लिए अपर्याप्त थी, लेकिन जल्द ही लोगों को पता चला कि हल्की बारिश ने उन्हें लापरवाही और शांति का एक बड़ा एहसास दिया। हर किसी के मन में स्टारलाइट यूनिकॉर्न किंग की सवारी करते हुए लॉन्ग हाओचेन की ओर देखने की उत्सुकता थी। उसकी उत्तेजना की भावनाएँ धीरे धीरे शांति की भावनाओं में बदल गई थीं। फिर उनकी उत्तेजित निगाहें चरम भावनाओं से भर गईं। अध्याय 525 काउंटर किल भाग तीन। कई निम्न श्रेणी के सैनिकों की नज़र में लॉन्ग हाओ चेन भगवान की तरह थे प्रकाश उतर रहा है, उसे गर्माहट दे रहा है और उसके सारे दर्द और थकान को दूर कर रहा है। आराधना के निकट की भावना उनमें तुरंत जागने लगी। रोशनी की बारिश का दायरा सचमुच बहुत बढ़िया था। न केवल पूरे एक्सोर्सिस्ट माउंटेन दर्रे को कवर किया गया, बल्कि पिछले युद्ध क्षेत्र और राक्षस शिविर का स्थान भी अंदर समा गया। राक्षस देव स्तंभ एक बार फिर चमक उठे। मनुष्य की आँखों की अत्यंत सुंदर रोशनी राक्षसों के लिए घातक विपत्ति थी। प्रकाश के सात स्तंभ आकाश में अंधेरे की समान आभा फैलाते हैं, आधार के रूप में सात स्तंभों का उपयोग करके एक गहरे लाल अवरोध का निर्माण करते हैं, जो राक्षस शिविर को घेरता है। बिना किसी संदेह के लॉन्ग हाओचेन का जादू पूरी तरह से निषिद्ध जादू के स्तर के पैमाने पर पहुँच गया। और यहाँ तक कि शेंग यू ने भी पहले कभी किसी को इतने बड़े पैमाने पर नहीं देखा था। साथ ही ये शेंग यू द्वारा देखा गया अब तक का सबसे शांतिपूर्ण निषिद्ध मंत्र था। पुजारी के मंदिर के नौवें चरण के कुछ संत भी बड़े पैमाने पर और निषिद्ध मंत्र के स्तर पर उपचार मंत्र जारी कर सकते हैं, लेकिन उनके उपचार प्रभाव लॉन्ग हाओचेन की तुलना में बहुत अधिक प्रत्यक्ष होंगे और बड़े भी होंगे। हालाँकि चिकनाई और रेंज के मामले में उनकी तुलना लॉन्ग हाओचेन से नहीं की जा सकी। एक्सोर्सिस्ट माउंटेन पास के एक तिहाई हिस्से को घेरना मंदिर के पुजारी की ओर से सबसे बड़ा पावर हाउस था जो वह कर सकता था। और लॉन्ग हाओचेन के निषिद्ध मंत्र को ऐसी बारिश उत्पन्न करने में देर नहीं लगी। शेंग यू की गहरी प्रतिक्रिया थी। पवित्र वर्षा में स्नान करने से न केवल उसके शरीर को, बल्कि उसकी आत्मा को भी लाभ हुआ। वह शुद्ध हो गई और उसके हृदय का घाव ठीक हो गया। उन पर इसका उतना प्रभाव नहीं पड़ा जितना किसी घायल व्यक्ति पर पड़ा जो इससे ठीक हो गया था। सैनिकों के मन से सारी नकारात्मक भावनाएँ अचानक गायब हो गईं और उनके शरीर के घाव धीरे धीरे ठीक हो गए। धीरे धीरे कुछ सैनिकों ने लॉन्ग हाओचेन के सामने घुटने टेकना शुरू कर दिया और ये दृश्य तेजी से पूरे ओझा शहर में फैल गया। न केवल सबसे निचले रैंक के सैनिकों ने घुटने टेक दिए, बल्कि पांचवें और छठे चरण के कुछ ताकतवरों ने भी घुटने टेक दिए। वे उन सभी बुरी चीजों से पूरी तरह साफ हो गए जो उनमें जमा होना शुरू हो गई थीं।
जैसे ही एक्सोर्सिस्ट माउंटेन दर्रे पर चमत्कारी बारिश हुई, रोशनी की बारिश में नहाते हुए बड़ी संख्या में घायल लोगों को बाहर लाया गया। इस अचानक हुई घटना के कारण पूरा एक्सोर्सिस्ट माउंटेन पास हल्की सुनहरी परत से टपक रहा था। जिन सात महान दानव देवताओं ने इस अवरोध को बनाने के लिए हाथ मिलाया था, उन्होंने उसके बेहद अंधेरे अवरोध पर सुनहरी रोशनी की छोटी छोटी लहरें भी देखी, जो उनकी निरंतर शुद्धि का प्रतीक था। सातों महान दैत्य देवता अपने अपने स्तंभों के सामने कड़ी दृष्टि से खड़े हो गए। उन्हें यह एहसास नहीं था कि वे किसी प्रकाश तत्व निषिद्ध जादू का विरोध कर रहे थे, बल्कि एक स्वर्गीय शक्ति का विरोध कर रहे थे। कईयर भी दूसरों की तरह ही शहर में खड़ा था और दूर से गोल्ड फाउंडेड नाइट को देख रहा था। बेशक वह घुटने नहीं टेकेगी, लेकिन उसकी आँखें बहुत पहले से गीली थीं और आँसू लगातार उसके चेहरे से बह रहे थे। रोशनी की इस बारिश में नहाकर उसकी पिछली सभी चोटें धीरे धीरे ठीक हो गईं और उसके दिल में दबी हुई भावनाएँ बिना किसी आवाज के गायब हो गईं। काश एक ही व्यक्ति बता पाता पहचान सोने की नींव वाली यह नाइट निस्संदेह वही होगी। उसने उसे उसकी आभा से नहीं पहचाना, बल्कि उसकी उदासी भरे दलदल की यात्रा से प्राप्त ढाल को पहचान लिया। घोंघे के खोल के आकार की सर्पिल ढाल अत्यंत शुद्ध पवित्र प्रकाश की नारंगी चमक बिखेरती है। ये सूर्य चंद्रमा दिव्य घोंघा ढाल के अलावा और क्या हो सकता है? क्या वह है? आखिरकार यह आ गया। इस पल में कईयर को महसूस हुआ कि उसका दिल तैरते हुए लॉन्ग हाओचेन से अपूरणीय रूप से प्रभावित हो रहा है और उसके भीतर गहरी दबी हुई यादों ने आखिरकार कुछ हलचल दिखाई, जो हर कीमत पर बाहर निकलने की उम्मीद कर रही थी। जिस सील ने उसकी यादों को इतने लंबे समय तक दबा रखा था, वह आखिरकार ढीली होती दिख रही है। क्यों? आप मुझे याद क्यों नहीं रखने दे रहे? सिर्फ इसलिए कि कईयर के आँसू और भी तेजी से गिरने लगे और लॉन्ग हाओचेन को देखते ही उसे बहुत दर्द महसूस हुआ। ये दिव्य वर्षा कम से कम आधे घंटे तक चली और जैसे ही आसमान से सुनहरा रंग धीरे धीरे छट गया, अत्यंत गर्म सूरज दिखाई देने लगा। एक्सोर्सिस्ट सिटी में एलोसेर की पिछली हत्या के लिए जयकार एक बार फिर से शुरू हो गई, इस बार और भी जोर से। अपने पंख फैलाकर स्टार किंग ओझा शहर में घूमता रहा। शेंग यू का चित्र चमक उठा और वह जल्दी से लॉन्ग हाओचेन के पक्ष में शामिल हो गई। लेकिन उन्हें ये देखकर आश्चर्य हुआ कि इतने शक्तिशाली वर्जित मंत्र का प्रयोग करने के बाद भी लॉन्ग हाओचेन के शरीर से फैल रही पवित्र प्रकाश की आभा पहले से भी अधिक तीव्र थी। हालाँकि उससे कोई आध्यात्मिक ऊर्जा का उतार चढ़ाव महसूस नहीं किया जा सकता था, वह और उसका स्टारलाइट यूनिकॉर्न प्रकाश की शक्ति द्वारा समर्थित, प्रकाश की शक्ति द्वारा समर्थित और उसके साथ एकाकार प्रतीत होते थे। यहाँ तक कि शेंग यू ने भी कभी किसी को ऐसी स्थिति तक पहुँचते नहीं देखा था। लॉन्ग हाओचेन द्वारा उपयोग किए गए पूरे मंत्र को होली रेन कहा जाता था, एक प्रकाश तत्व निषिद्ध मंत्र जिसे उन्होंने गुफा में विकसित किया था। उपचार प्रभावों के संदर्भ में शूरवीरों द्वारा इस्तेमाल किया जाने वाला यह निषिद्ध मंत्र पुजारियों के उपचार निषिद्ध मंत्र की तुलना करने में असमर्थ था।
आखिरकार, शूरवीर पुजारियों की तरह उपचार में विशेषज्ञ नहीं थे, लेकिन इस पवित्र वर्षा की अपनी विशेषताएँ थीं। उपचार के समय में वर्षा की बूंदें और भी कोमल होती हैं और अवशोषित करने में आसान होती हैं। इसके अलावा, उपचार और चिकित्सीय शांति की लंबी और स्थिर अवधि न केवल एक और बड़े पैमाने पर मनोबल बढ़ाएगी और लक्ष्यों के लिए शारीरिक शक्ति की भरपाई करेगी, बल्कि नकारात्मक भावनाओं को भी खत्म करेगी। दूसरे शब्दों में, अकेले उपचार के मामले में होली रेन अन्य उपचार निषिद्ध मंत्रों से काफी नीचे है, लेकिन इसके कई अन्य उपयोग भी थे। इसके अलावा, पवित्र बारिश शुरू करने के लिए पूरे मंत्रोच्चार का केवल एक तिहाई या आधा हिस्सा ही आवश्यक था। लेकिन इसका उपचार प्रभाव उपयोगकर्ता की ताकत के साथ अलग अलग होगा और आठवें चरण के गार्जियन नाइट द्वारा उपयोग किए जाने पर निश्चित रूप से इसका सीमित प्रभाव होगा। ठीक पहले, जब लोंग हाओचेन ने होली रेन का उपयोग किया था, तो इसकी सीमा, शुद्धता और समग्र प्रभाव सभी इसके मूल प्रभावों से अधिक थे। उसकी भावनाओं की रोशनी और प्रज्वलन की तत्काल चमक, साथ ही भगवान के चुने हुए व्यक्ति के रूप में उसकी काया की गतिशीलता ने इस मंत्र के उपयोग को पूर्णता के करीब बना दिया। यहाँ तक कि शीर्ष पाँच दानव देवताओं में से केवल दानव देव सम्राट, चंद्रमा दानव देवता और सितारा दानव देवता ही ऐसा कर सकते थे इस तरह के पैमाने का कुछ उपयोग करें। हत्यारे के मंदिर के ताकतवर लोग, जिन्होंने खुद को लोंग हाओचेन की रक्षा करने का काम सौंपा था, एक के बाद एक शहर में लौट आए। शहर में शेंग लिंगक्सिन ने बहुत पहले ही सैनिकों को लोंग हाओचेन के लिए एक खुली जगह छोड़ने का आदेश दिया था, और जब वह शहर में उतरे तो टेंपल हत्यारे की चरम शक्तियों ने उन्हें घेर लिया। इतने शक्तिशाली निषिद्ध मंत्र का प्रयोग करने के बाद वे बहुत स्पष्ट रूप से समझ गए कि इस गोल्ड फाउंडेशन नाइट की स्थिति को बहुत कमजोर कर दिया जाना चाहिए। ये सब राक्षसों को कोई जोखिम न उठाने देने का और भी बड़ा कारण था। लेकिन निस्संदेह, जैसा कि यह निकला, राक्षसों के पास वास्तव में उस पर घात लगाने की ताकत नहीं थी। जब सात महान राक्षस देवताओं ने उस गहरे लाल अवरोध को छोड़ा, तो उन्होंने बहुत सारी शक्ति खर्च की। भले ही दानव देव स्तंभ महान थे, उन्होंने धारकों की ताकत को बढ़ाने के लिए अधिक काम किया, लेकिन उनकी जादुई शक्ति की खपत काफी रही। उनका सामना लोंग हाओचेन से नहीं बल्कि स्वर्ग की शक्ति से हुआ। स्टार किंग तैर रहा था, लेकिन उसके दो पंख गायब हो गए। उनका पहला कदम लोंग हाओचेन की ओर मुड़ना था, जो अभी भी अपनी पीठ पर बैठा था। उसकी स्पष्ट आंखें श्रद्धा और गर्मजोशी से भरी थीं। मास्टर, धन्यवाद। इस मास्टर अपील को स्टार किंग द्वारा पूरी तरह से स्वेच्छा से चुना गया था। उन्होंने किंड्रेड ऑफ लाइट के रूप में अपनी पहचान के कारण लोंग हाओचेन का अनुसरण किया, न कि हाओचेन के चरित्र के अनुमोदन के कारण। मुख्य बात यह थी कि वह लोंग हाओचेन के प्रकाश के शुद्ध तत्व से लाभ उठा सकता था। इसके अतिरिक्त उन्हें लोंग हाओचेन की दयालुता महसूस हुई। रेजिस्टिंग ड्रैगन माउंटेन पास की ओर लोंग हाओचेन का अनुसरण करने के बाद स्टार किंग वास्तव में अच्छा महसूस नहीं कर रहा था। किंड्रेड ऑफ लाइट की चल रही हत्याओं को देखते हुए, हालांकि मारे गए केवल राक्षस थे, फिर भी उसका हाथ खून से दूषित होता रहा। लेकिन अभी कुछ ही समय पहले स्टार किंग वास्तव में लोंग हाओचेन से आश्वस्त थे।
अपने माउंट की तरह जब उन्होंने होली रेन का उपयोग किया तो लॉन्ग हाओचेन की भावनाओं के बारे में उनकी धारणा किसी और से पीछे नहीं थी, जिसमें उनकी भावनाओं में बदलाव भी शामिल था। जिस क्षण लॉन्ग हाओचेन ने इसका उपयोग किया, उसने बिल्कुल भी अपने शरीर की स्थिति पर विचार नहीं किया, और उस दयालुता ने स्टार किंग को गहराई से प्रभावित किया, जो कि सबसे दयालु प्रकार का एक हल्का तत्व जादुई जानवर था। एकमात्र व्यक्ति जिसने पवित्र वर्षा से सबसे अधिक प्रभाव प्राप्त किया वह स्टार किंग था। शेंग यू को जो सीमा महसूस हुई वह स्टार किंग को भी महसूस हुई। उनके लिए यह एक दिव्य यूनिकॉर्न की सीमा थी। यदि किसी ने इसका बारीकी से अध्ययन किया तो वे देखेंगे कि वर्तमान स्टार किंग के शरीर पर सफ़ेद बाल पहले से ही हल्का सुनहरा रंग ले चुके थे। ये संकेत था कि एक दिव्य यूनिकॉर्न में उसका परिवर्तन शुरू हो गया था। उनका मानना था कि जब तक वे लॉन्ग हाओचेन का अनुसरण करते रहेंगे, वे जल्द ही सफलतापूर्वक विकसित हो जाएँगे। लॉन्ग हाओचेन स्टार किंग के शरीर से नीचे आया। इस सटीक क्षण में उसके शरीर में आध्यात्मिक ऊर्जा, जिसमें सोने के पिघले हुए कवच में संग्रहित ऊर्जा भी शामिल थी, समाप्त हो गई थी। लेकिन उल्लेखनीय बात यह है कि वह कमजोर स्थिति में नहीं थे। फिलहाल वह एक सामान्य व्यक्ति की तरह ही था, जिसकी मानसिक क्षमता मजबूत थी। इसके अलावा उनकी क्षीण आध्यात्मिक ऊर्जा तेजी से ठीक हो रही थी। उसे कार्य करने की आवश्यकता के बिना बाहर के प्रकाश का सार स्वचालित रूप से उसके शरीर में प्रवेश कर गया और वह आत्मसातकरण के माध्यम से वह शुद्धतम प्रकार का बन गया, जबकि अशुद्ध प्रकाश सार के लिए उसके पास आना कठिन होगा। इसने लॉन्ग हाओचेन को फिल्टरिंग प्रक्रिया से बचा लिया। स्लेयर के मंदिर से कुल ग्यारह बिजलीघर शेंग यू सहित लॉन्ग हाओचेन के आसपास थे। पिछले वाले को छोड़कर बाकी सभी ने काले कपड़े पहने हुए थे, सिर भी इसका अपवाद नहीं था। उनमें से प्रत्येक का व्यवहार अत्यधिक प्रभावशाली था। अध्याय 526 करियर को गले लगाने के लिए भाग एक। नाइट टेम्पल के दिव्य शूरवीरों की तरह स्लेयर टेम्पल की ये ग्यारह शक्तियां नौवें चरण तक पहुंचते हुए वीर श्रेणी की थीं। वे हत्यारे की सेना के मंदिर के सच्चे हृदय थे। नाइट टेम्पल के अंतरिम पवित्र शूरवीरों के नेता बारहवें गोल्ड नाइट बड़ो आपको नमस्कार करते हैं। कुछ विशेष कारणों से मुझे अपना नाम उजागर करने की अनुमति नहीं है। लॉन्ग हाओचेन ने बुजुर्गों को सज्जन सलामी दी। शेंग यू सहित सात बुजुर्गों ने एक साथ सलामी का जवाब दिया और हत्यारे को सर्वोच्च सम्मान के साथ सलामी दी। शेंग यू ने उसे हार्दिक उत्तर दिया, आपका स्वागत है पवित्र शूरवीरों के शक्तिशाली नेता। हत्यारे का मंदिर ओझा माउंटेन पास के लिए आपके द्वारा किए गए हर काम को कभी नहीं भूलेगा। हमारे महान मंदिरों के बीच मित्रता सदैव बनी रहे। यदि आपको किसी सहायता की आवश्यकता हो तो मेरे अधीन हत्यारे का मंदिर आपके लिए कोई कीमत नहीं छोड़ेगा। शेंग यू का भाषण इस हद तक ईमानदार था कि यांग हाओहान को भी उनसे ऐसी प्रतिबद्धता कभी नहीं मिली होगी। इन शब्दों से उसका तात्पर्य सरल है, आपसे जब तक लॉन्ग हाओचेन को कुछ चाहिए, हत्यारे का मंदिर उसकी सहायता करने की पूरी कोशिश करेगा।
उन्हें ऐसी स्वीकृति केवल इसलिए मिली क्योंकि लोंग हाओचेन की पवित्र वर्षा इससे बेहतर समय पर नहीं आ सकती थी। एक्सोर्सिस्ट माउंटेन पास पर कई लोग घायल हुए थे, जो न केवल शारीरिक रूप से बल्कि मानसिक रूप से भी पीड़ित थे। और तो और, दानव सेनाओं के लगातार हमले के कारण एक्सोर्सिस्ट माउंटेन पास को सौंपे गए सैनिकों के चेहरों का रंग भी उड़ गया। पवित्र वर्षा के अवतरण ने सभी सैनिकों को उनकी थकावट से आश्वस्त किया और उन्हें आत्मविश्वास से भर दिया। और इतने सारे घायलों के उपचार ने एक्सोर्सिस्ट माउंटेन पास को एक नया जीवन दिया। कोई यह बता सकता है कि इस शक्तिशाली निषिद्ध मंत्र ने उनकी नुकसानदायक स्थिति को पूरी तरह से बदल दिया। यदि शेंग यू को मूल रूप से विश्वास था कि एक्सोर्सिस्ट माउंटेन पास कम से कम एक और महीने तक चल सकता है, तो अब उन्हें विश्वास था कि वे एक वर्ष तक राक्षसों से लड़ने में सक्षम थे। शेंग यू की नज़र में पवित्र वर्षा का सबसे महत्वपूर्ण बिंदु इसके उपचार गुण नहीं थे, बल्कि लोगों के दिलों को ठीक करना, सैनिकों के दिलों में मौजूद सभी धुंध को दूर करना था। यही कारण था कि शेंग यू ने उसे इतना भारी वादा दिया। इस वादे के साथ हत्यारे का मंदिर कम से कम बिना शर्त एक मामले में लोंग हाओचेन की सहायता करेगा, और यह मंदिर गठबंधन की ताकत के छठे हिस्से से कम नहीं था। लोंग हाओचेन के चेहरे पर एक खाली भाव था, लेकिन उसने अस्वीकार नहीं किया, केवल उसके प्रति एक और शूरवीर सलामी दी। उन्होंने जटिल कारणों से अस्वीकार नहीं किया। सीधे शब्दों में कहें तो ये टेंपल अलायंस की आंतरिक संरचना के कारण था। कोई भी बता सकता है कि क्या छह महान मंदिरों के छह व्यवसाय पूरी तरह से हो सकते हैं एक साथ संयुक्त, और छह व्यवसायों को प्रत्येक रक्षात्मक किले में समान रूप से वितरित किया जा सकता है, राक्षसों के खिलाफ रक्षा और भी अधिक होगी। लेकिन ऐसा क्यों है कि उन्होंने कभी ऐसा नहीं किया? टेंपल अलायंस के इतिहास में न जाने कितने बुजुर्गों ने इस तरह के बदलाव करने की कोशिश की, लेकिन वे हमेशा असफल रहे, और इसका कारण छह महान मंदिरों की आत्मसंरक्षणवादिता है। ये तो नपुंसक बात थी। यदि छह महान मंदिर एक दूसरे के साथ सामंजस्य स्थापित कर सकें, तो इतने वर्षों में उनके द्वारा एकत्र किए गए कई संसाधनों का क्या होगा? जनशक्ति और संसाधनों को वितरित करने की आवश्यकता होगी। हालाँकि छह महान मंदिरों ने वास्तव में टेंपल अलायंस में छह देशों का गठन नहीं किया था, वास्तव में प्रत्येक मंदिर को बड़ी स्वायत्तता प्राप्त थी। दानव शिकार दस्तों ने बहुत पहले छह महान मंदिरों को सहयोग के लाभों के बारे में बताने की कोशिश की थी, लेकिन आज तक छह महान मंदिरों में से प्रत्येक काम को अपने तरीके से करना चाहता था। प्रत्येक का अपना क्षेत्र था और प्रत्येक का अपना किला था। इस मामले को लेकर लोंग तियानयिंग ने लोंग हाओचेन से आधे दिन तक इस सब के बारे में बात की। पुजारी का मंदिर उनमें से छह के सम्मिलन के पक्ष में सबसे अधिक था, लेकिन मंदिर के पुजारी के अलावा अन्य पांच लगभग इसके खिलाफ थे। हालाँकि मंदिर नाइट की अस्वीकृति को सबसे कम कहा जा सकता था। इसके विपरीत इस विचार के सबसे हिंसक विरोधी थे हत्यारे का मंदिर, जादूगर का मंदिर और आत्मा का मंदिर। हालाँकि पवित्र युद्ध की शुरुआत के बाद से गठबंधन ने छह व्यवसायों को संयोजित करने की पूरी कोशिश की थी। व्यवहार में छह महान मंदिरों में से प्रत्येक ने राक्षसों का विरोध करने के लिए अपनी नींव के रूप में अपनी शक्ति का उपयोग किया था।
लॉन्ग तियानयिंग ने लॉन्ग हाओ चेन को विशेष रूप से बताया कि कम से कम अभी के लिए इस समस्या को हल करना असंभव था। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हमेशा ऐसा ही रहेगा। छह महान मंदिरों को वास्तव में एकजुट करने के लिए केवल एक ही समाधान मौजूद था, और वह था एक मानव देश, सत्ता में केंद्रीकृत शक्ति वाले एक शक्तिशाली साम्राज्य का सुधार करना। केवल इस तरह से वे छह एकजुट हो सकते थे और एक संपूर्ण का निर्माण कर सकते थे। निस्संदेह, इस देश का निर्माण स्पष्ट रूप से एक अत्यंत कठिन कार्य होगा। छह मंदिरों को एक में मिलाने का विचार लगभग अकल्पनीय था। लॉन्ग तियानयिंग ने आखिरकार लॉन्ग हाओचेन को अपनी हार्दिक शुभकामनाएँ व्यक्त की। यदि एक दिन उसके पास पर्याप्त शक्ति स्तर हो और पूरे गठबंधन में पर्याप्त प्रभाव हो, तो वह इस शानदार उपलब्धि को हासिल करने का प्रयास कर सकता है। यही नाइट टेंपल की आशा भी थी, और यही कारण था कि लॉन्ग तियानयिंग ने उसे प्रत्येक मंदिर की यात्रा कराने का निर्णय लिया। यह इन मंदिरों का तुरंत समर्थन प्राप्त करने के बारे में नहीं था, बल्कि उनके लिए छह महान मंदिरों को समझना था। लॉन्ग हाओचेन सम्राट बनने के विचार से चकित नहीं थे, लेकिन उन्हें छह महान मंदिरों की शक्तियों के सम्मिलन के मानवता के महत्व के बारे में पता था। इस पवित्र युद्ध ने गठबंधन को पहले ही बुरी तरह क्षतिग्रस्त कर दिया था, और यद्यपि राक्षसों से क्षति भी बहुत बड़ी थी, उनकी संप्रभुता अकेले दानव देवता सम्राट के अधीन थी, और उनकी प्रजनन गति भी वास्तव में भयानक थी। यदि चीजें इसी तरह जारी रहीं, तो मनुष्य केवल राक्षसों द्वारा दबाए जाते रहेंगे और शायद अपने क्षेत्र का कुछ हिस्सा छोड़ देंगे। इसलिए लॉन्ग हाओचेन ने प्रस्ताव को अस्वीकार नहीं किया। शेंग यू की नहीं, शायद किसी अत्यधिक आवश्यकता वाले मामले में ये प्रतिबद्धता और भी महत्वपूर्ण हो सकती है। लॉन्ग तियानयिंग ने लॉन्ग हाओचेन के छह महान मंदिरों की वर्तमान स्थिति का गहन विश्लेषण किया। नाइट का मंदिर निस्संदेह सबसे शक्तिशाली था और हत्यारे का मंदिर सबसे निकट था। जादूगर के मंदिर और योद्धा के मंदिर के बीच और भी अच्छे संबंध थे। इसके विपरीत पुजारी का मंदिर और आत्मा का मंदिर तुलनात्मक रूप से स्वतंत्र थे। इसलिए यदि कोई भविष्य में गठबंधन को एक केंद्रीकृत शक्ति के तहत एकजुट करना चाहता है, तो प्राथमिकता अच्छे सहयोगियों को हासिल करना था, जिसका मतलब हत्यारे के मंदिर का समर्थन हासिल करना था। उसके बाद अन्य चार मंदिरों को प्रभावित करने का विचार आएगा। अभी इस बारे में बात करना थोड़ा जल्दी था, लेकिन लॉन्ग तियानयिंग के लिए इसे कम करके नहीं आंका जा सकता था, इसलिए नहीं कि उनके मन में कोई साजिश थी, बल्कि इंसानों के लिए अंततः राक्षसों को हराने में सक्षम होना था। एक व्यक्ति की ताकत हमेशा नगण्य होती है, और भले ही लॉन्ग हाओचेन अनंतकाल और सृजन दिव्य सिंहासन की स्वीकृति प्राप्त करने में कामयाब हो जाए, क्या वह अकेले सभी राक्षसों का विरोध कर सकता है? जवाब न है। ऐसा करने के लिए उसे पूरे गठबंधन के समर्थन की आवश्यकता होगी, और पूरे गठबंधन पर अधिकार रखने के लिए उसके पास जवाबी हमला शुरू करने का केवल एक मौका होगा।
यह उपलब्धि वर्तमान टेंपल अलायंस नेता यांग हाओहान के लिए पूरा करना असंभव था और लॉन्ग तियानेंग भी नहीं कर सके, लेकिन लॉन्ग हाओचेन के पास यह संभावना थी। प्रकाश के वंशज और ईश्वर के चुने हुए व्यक्ति के रूप में पहचान के साथ उसके पास पहले से ही समर्थन हासिल करने की पर्याप्त शक्ति थी। इसके अलावा टेंपो पुजारी पहले से ही मंदिरों के विलय के पक्ष में थे। जैसे ही लॉन्ग हाओचेन ने शेंग यू का शिष्टाचार लौटाया, उसे अपने दादा की ईमानदार इच्छाएँ याद आईं। अचानक एक व्यक्ति लोगों की भीड़ को चीरता हुआ आया और अन्य नायक हत्यारों ने उसे नहीं रोका। इस आकृति ने तुरंत खुद को लॉन्ग हाओचेन की बाहों में फेंक दिया और उसे एक गहरा आलिंगन दिया। ये देखकर उपस्थित सभी वीर हत्यारों के चेहरों की आँखें सफेद हो गईं। शेंग यू पहले तो पूरी तरह से आश्चर्यचकित हो गया, लेकिन फिर उसके चेहरे पर एक विचित्र भाव आया। अंततः उसे चमत्कार लाने वाले पवित्र शूरवीर नेता की पहचान का एहसास हुआ। वह अपनी परपोती को बहुत अच्छी तरह से समझती थी। इस लड़के के अलावा और कौन उसे उसे देखने के लिए इतना उत्साहित कर सकता था, इस हद तक कि खुद को उस पर फेंकने की पहल कर सके। अपनी यादें खोने के बाद भी उनकी बहुमूल्य परपोती का हृदय परिवर्तन संभवतः ऐसा नहीं हो सका। लेकिन इस गोल्ड फाउंडेशन नाइट की पहचान जानने के बाद शेंग यू का आश्चर्य और भी अधिक बढ़ गया। इस डेढ़ साल से वह करियर को पढ़ाने के लिए अपना सब कुछ दे रहा था, जिसने उसकी उम्मीदों के साथ बिल्कुल भी विश्वासघात नहीं किया था और भयावह गति से विकसित हुआ था। उनकी खेती पहले ही सातवें चरण की छठी रैंक तक पहुँच चुकी है और शेंग यू की नज़र में ये खेती लड़के की खेती से आगे निकल गई होगी, जिससे उन्हें बहुत गर्व हुआ। हालाँकि वास्तविकता बहुत क्रूर थी। जब ये लड़का दोबारा सामने आया तो पता चला कि वह पहले ही आठवें चरण का शूरवीर बन चुका था और उसने महाकाव्य स्तर पर एक सोना पिघला हुआ कवच भी प्राप्त किया था। क्या ये नाइट टेंपल की ओर से पक्षपात का प्रतीक हो सकता है? शेंग यू की उम्र पहले ही सौ साल से अधिक हो चुकी थी, लेकिन वह अभी तक बूढ़ी नहीं हुई थी। क्या पक्षपात की जरूरत थी? उनका पिछला स्पेल पहले से ही पर्याप्त सबूत था। भले ही वह निषिद्ध मंत्र गुप्त रूप से स्क्रॉल के माध्यम से डाला गया हो, यह उपयोगकर्ता की पर्याप्त ताकत के बिना अपनी शक्ति प्रदर्शित करने में सक्षम नहीं होगा। इसके अलावा उन्होंने व्यक्तिगत रूप से लॉन्ग हाओचेन की जब प्रक्रिया को सुना था। क्या ये छोटा लड़का पहले ही नौवें चरण तक पहुँच चुका होगा? ये शेंग यू का सबसे बड़ा संदेह था और इससे उसे और भी अधिक आश्चर्य हुआ। पहले का वादा कुछ ऐसा था जिसे देने के अलावा वह कुछ नहीं कर सकता था, लेकिन अपने दिल में वह वास्तव में नाइट टेंपल का इतना बड़ा उपकार करने के लिए तैयार नहीं था। लेकिन अब वैसा नहीं था। हत्यारे के मंदिर का अपने ही लोगों में से एक अपने ही परपोते दामाद पर ऐसा उपकार था। हालाँकि अन्य वीर हत्यारों को नहीं पता था कि क्या हो रहा है।
ज़ाहिर तौर पर वे सभी कयर की पहचान के बारे में जानते थे, संसार की पवित्र पुत्री और ऐसी प्रतिभाशाली, जो एक हज़ार वर्षों से भी अधिक समय से प्रकट नहीं हुई थी। हत्यारे के मंदिर के भविष्य के दिग्गज उत्तराधिकारी और सबसे महान शक्तिपीठ के रूप में एक राक्षस देवता के खिलाफ लड़ाई में सातवें कदम पर रहते हुए कयर का जीवित रहना एक बार फिर इन हत्यारों की नज़र में ताकत की परीक्षा थी। इसके अलावा, उसकी नज़र में कयर एक कनिष्ठ थी, लेकिन उसकी शीतलता ने उसे किसी और के लिए संपर्क करना असंभव बना दिया। एक बार फिर, यह एक आवश्यक गुण था जो हत्यारों के पास होना चाहिए। अध्याय 527 कैसर को गले लगाने के लिए भाग दो। लेकिन इसी क्षण उसने वास्तव में खुद को इस सज्जन के आलिंगन में फेंक दिया। क्या उसका आकर्षण संसार की पवित्र बेटी के लिए भी अनूठा हो सकता है? ये तो हो ही नहीं सकता। लेकिन इन बुज़ुर्गों के पास कई वर्षों का व्यापक अनुभव था और उन्होंने स्पष्ट रूप से देखा कि शेंगयू की आश्चर्यचकित अभिव्यक्ति एक संतुष्टिदायक मुस्कान में बदल गई। जब नेताजी को ये सामान्य लगा तो ऐसा ही हो सकता है। इसलिए वे समस्या के बारे में सोचना भी बंद कर सकते हैं। चूँकि दूसरे पक्ष ने हत्यारे के मंदिर को बड़ी मदद दी, वे कयर को भगाने के लिए खड़े नहीं हो सके। सोने के पिघले हुए कवच ने कयर के कोमल आलिंगन की भावना को अवरुद्ध नहीं किया। इसके विपरीत जब उसने पिछले निषिद्ध जादू को सक्रिय किया या यहाँ तक कि एलोकर को मारने में शेंग यू की सहायता की, पवित्र शूरवीरों के नेता के हाथ हिंसक रूप से कांपने लगे। कै कै, लोंग हाओचेन ने धीरे से उसका नाम पुकारा, उसकी आवाज़ अभी भी कांप रही थी। उसकी भावनाएँ इतनी अस्थिर हो गईं कि उसके कवच पर नारंगी चमक अनियमित रूप से लहराने लगी। खांसी खांसी, शेंग यू खांसी, पवित्र शूरवीरों के नेता, आपने अभी अभी एक निषिद्ध मंत्र का प्रयोग किया है। शायद आपको हमारे हत्यारे के मंदिर में विश्राम करना चाहिए। यह इस युवा जोड़े के लिए एक अनुस्मारक था कि यह एक्सोर्सिस्ट माउंटेन पास सिटी था, जो एक बड़ी भीड़ के ध्यान का केंद्र था। दरअसल, सबसे ज़्यादा आश्चर्यचकित दर्शक एक्सोर्सिस्ट माउंटेन पास की दूसरी परत पर स्थित था। शेंग लिंगक्सिन की आँखें इतनी चौड़ी हो गईं कि वे बाहर निकलने वाली थीं। अपनी बेटी को एक आदमी की बाहों में भागते हुए देखकर वह लगभग दूसरी परत से गिर पड़ी। उन्हें बिल्कुल विश्वास नहीं हुआ कि वह व्यक्ति लोंग हाओचेन था। उनके दिल में लोंग हाओचेन पहले से ही उनके दामाद थे। लेकिन अवचेतन रूप से उनका मानना था कि गोल्ड फाउंडेशन नाइट कम से कम पचास साल पुराना होगा। कयर के साथ क्या गलत था? क्या वह हीरो के प्यार में पड़ सकती थी? लेकिन माउंटेन पास के सैन्य नेता के रूप में नोझा वह इसे देखने के अलावा और क्या कर सकता है? संयोग से कयर लैन यानू की मां कुछ चोटों के कारण अभी भी घर पर आराम कर रही थी, अन्यथा पति और पत्नी दोनों को ऐसी शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता।
शेंग लिंगक्सिन ने गुप्त रूप से सोचा, कईर, ओह कईर, आप आप ऐसा नहीं कर सकते हालत में ऐसा बदलाव। अन्यथा आप कैसे चाहते हैं कि मैं ब्रदर लॉन्ग के साथ, हाओचेन के साथ खुद को सही ठहराऊं? लेकिन इतने मजबूत अनंतिम पवित्र शूरवीर नेता को देखकर उसे उसके बारे में पहले कैसे नहीं पता चला। शेंग यू की चेतावनी सुनने के बाद कयर और लॉन्ग हाओचेन अलग हो गए। उत्तर नहीं है और शेंग यू और अन्य नायक हत्यारों को समझ नहीं आ रहा था कि कयर के शरीर को गायब होते देखकर हंसे या रोए। अदृश्यता, उस शक्तिशाली हत्यारी कौशल का उपयोग एक पुरुष और एक महिला के बीच स्नेह को बढ़ावा देने के लिए किया जा रहा था। ऐसा लग रहा था कि कयर का शरीर गायब हो गया है, लेकिन स्पर्श संवेदना अभी भी मौजूद थी। लॉन्ग हाओचेन उसके साथ भाग लेने के लिए तैयार नहीं था और वीर हत्यारों के अनुरक्षण के तहत उसे गले लगाना जारी रखा। और सैनिकों की कट्टर निगाहों के तहत लॉन्ग हाओचेन ने स्टार किंग पर सवार होकर ओझा शहर की ओर प्रस्थान किया। हत्यारे का मंदिर, तो यह वास्तव में तुम हो, बववा। जब शेंग यू ने अपना हेलमेट उतारने के बाद लॉन्ग हाओचेन को देखा, तब भी उसे अपनी आंखों पर विश्वास करने में कठिनाई हो रही थी। इस निजी कमरे का उपयोग सामान्य समय में शेंग यू द्वारा खेती के लिए किया जाता था, इसलिए स्वाभाविक रूप से कोई भी उन्हें परेशान करने के लिए यहाँ नहीं आएगा। हत्यारे के मंदिर में लौटने के बाद शेंग यू सीधे लॉन्ग हाओचेन और कयर को अपने इस निजी कमरे में वापस ले आई थी। अब कयर अभी भी लॉन्ग हाओचेन के बगल में लटका हुआ था। डेढ़ साल के अलगाव के बाद वह उससे अलग होने में अतुलनीय रूप से असमर्थ हो गई थी। हालांकि उसकी यादें अभी भी खोई हुई थीं, लेकिन उसके मन में उसके लिए पहले से ही भावनाएं वापस आ गई थीं। लॉन्ग हाओचेन शेंग यू को अपना अभिवादन करने के लिए घुटने टेकना चाहता था। कयर के प्रेमी के रूप में हाओचेन को शेंग यू और उसके बुजुर्ग रिश्तेदारों को श्रद्धांजलि देने की जरूरत थी। बाहर वह नाइट टेम्पल का प्रतिनिधित्व कर रहा था, इस निजी कमरे में वह अकेला खड़ा था। बस, आप पहले से ही पवित्र शूरवीरों के नेता हैं, आपको इतनी अधिक औपचारिकताओं की आवश्यकता नहीं है। आपने इस स्तर तक कैसे विकास किया? ऐसा नहीं हो सकता है कि यांग हाओहान और लॉन्ग तियानेंग ने आपको बुरे परिणामों वाली कुछ खेती की दवाएं दी हों, लेकिन आप इतनी जल्दी कैसे खेती कर पाए? लॉन्ग हाओचेन को देखकर यहां तक कि गंभीर शेंग यू भी मदद नहीं कर सका, लेकिन प्रशंसा में हिंसक रूप से चिल्लाया। वह युवक अभी भी 20 वर्ष से कम उम्र का था, लेकिन वह पहले से ही एक सच्चा आठवां कदम शूरवीर बन चुका था। इसमें कोई आश्चर्य नहीं कि दानव देवता सम्राट इसे पवित्र युद्ध शुरू करने के बहाने के रूप में इस्तेमाल करेगा। भले ही उसके पास राक्षस देव स्तंभों को नष्ट करने की क्षमता न हो, उसकी विकास गति अनिवार्य रूप से उसे राक्षसों के खिलाफ भविष्य के प्रतिरोध की आधारशिला बना देगी। लॉन्ग हाओचेन ने आदरपूर्वक उत्तर दिया, पर दादा, मैं लंबे समय से गहन ध्यान में हूँ, इसलिए मैंने तकनीक विकसित करने में आधा साल बिताया। शेंग यू ने कह र को एक असहाय नजर से देखा, ऐसा लगता है कि आप अभी भी उसके मुकाबले के नहीं हैं।
ऐसा लगता है कि उसने आपसे कहीं अधिक मेहनत की है। गहन साधना की ऊब कोई ऐसी चीज नहीं है जिसे कोई भी सहन कर सके। नवयुवक, क्या तुम एक साल तक बिना रुके गहराई से खेती नहीं कर सकते? हा हा। वरिष्ठ इसके बाद हीरोइक अपने ही मजाक पर हंसने लगा, लेकिन लॉन्ग हाओचेन को गंभीरता से सिर हिलाते देखकर अचानक रुक गया। वाह, तो क्या आप सचमुच एक वर्ष के लिए गहन साधना में लग गए? तुम, शेंग यू की झुर्रियां मुड़ रही थीं, मैं तुम्हें रहने देता हूं, तुम दोनों अच्छी बातचीत करते हो। मैं तुम दोनों को अब और परेशान नहीं करूंगा। उसने हाथ हिलाया और चला गया और सीधे कमरे से गायब हो गया। कईयर ने कुछ हंसते हुए कहा, पर दादा, आप बहुत ईर्ष्यालु हैं। उसके चेहरे पर मुस्कान देखकर लॉन्ग हाओचेन की आंखों में घृणा की हल्की झलक चमक उठी। वह कईयर को बहुत अच्छी तरह से जानता था और इसी कारण से उसने उसके चेहरे के हाव भाव से यह निर्धारित किया कि उसकी यादें बिल्कुल भी ठीक नहीं हुई थीं और कयर अभी भी भूलने की बीमारी थी। कईयर को तुरंत उसके मूड में बदलाव का पता चला और उसने अपना सिर थोड़ा नीचे कर लिया, क्षमा करें, मैं बस। उसे अपना वाक्य पूरा करने का समय नहीं दिया गया था। लॉन्ग हाओचेन के अचानक गले लगाने से उसकी बात बाधित हुई, जिसने धीरे से आवाज में बाधा डाली। नहीं, माफी मांगने वाला मुझे ही होना चाहिए। मैंने आपकी अच्छी तरह से रक्षा नहीं की। कोई बात नहीं, तुम्हें दोबारा देखना वाकई अच्छा है। कईयर ने उसके पास आकर धीमी आवाज में कहा, मुझे नहीं पता कि जब मैं तुमसे पहले प्यार करता था तो मेरी भावनाएं क्या थीं, लेकिन मुझे यकीन है कि मैं अब भी तुमसे प्यार करता हूँ। उस दिन जब तुम चले गए, मुझे लगा कि मैंने कुछ महत्वपूर्ण खो दिया है। अब जब हम आखिरकार फिर से एक हो गए हैं, तो आप जहां भी जाएंगे, मैं वहां जाऊंगा। मैं परदादाजी को जरूर मना लूंगा, मैं दोबारा आपका फिगर खराब होते हुए नहीं देखना चाहता। लॉन्ग हाओचेन ने उसके बालों को धीरे से सहलाया, शांत रहें। इस बार मैं न केवल आपको अपने साथ ले जा रहा हूं, बल्कि हम अपने चौसठवें commander grade demon hunt squad में सुधार के लिए अन्य लोगों के साथ भी शामिल होंगे। कईयर ने आश्चर्य से अपना सिर उठाया। क्या आपके पास अलायंस से अनुमति है? मैं कहूंगा कि मेरे पास है। हालांकि हमें प्रत्येक रक्षात्मक मजबूत पर पर्याप्त योगदान अंक बनाने होंगे। मुझे लगता है कि एक्सोर्सिस्ट माउंटेन पास के लिए यह पर्याप्त होना चाहिए। यदि नहीं तो हमें अधिक समय तक रुकना होगा। निश्चित रूप से पर्याप्त नहीं है। ठीक इसी क्षण परछाइयां चमक उठी और शेंग यू फिर से प्रकट हो गया। उसे देखकर कईर ने झट से अपना आलिंगन छोड़ दिया और शर्मिंदा होकर बोली, पर दादा, आप वापस कैसे आ गए? जब तक वे मिले थे काफी समय बीत चुका था, तो वह शर्मिंदा कैसे महसूस नहीं करती। शेंग यू गुस्से में दिख रहा था, अगर मैं वापस आ गया तो क्या गलत है?
जब मैं अभी अभी निकला था तो मैं सोच रहा था, क्या होगा यदि आप दोनों को एक कमरा साझा करने की अनुमति देने के बाद और लंबे समय के अंतराल के बाद फिर से मिलने पर भावनात्मक रूप से कुछ हुआ। इसमें क्या गलत है कि मैं सबसे पहले अपने परपोते को गोद में लेना चाहता हूँ? लेकिन ऐसा नहीं किया जाएगा। शेंग यू की परपोती को बच्चे को जन्म देने से पहले आधिकारिक तौर पर शादी करनी होगी। पर दादा, आप किस बारे में बात कर रहे हैं? कईयर का चेहरा सेब की तरह लाल हो गया और वह शेंग यू की तरफ एक फ्लैश के साथ दिखाई दी और उसे खींचने के लिए उसकी दाढ़ी पकड़ ली। अच्छी लड़की बनो, मत खींचो, मेरी तो बस इतनी ही दाढ़ी है। तुम्हारे परदादा को दूसरों के सामने कुछ छवि बनाए रखने की जरूरत है, मूर्ख, मैं ये तुम्हारे लिए कर रहा हूँ। क्या आपको फायदा उठाए जाने का डर नहीं है? इस बार लॉन्ग हाओचेन आश्चर्यचकित रह गया। अपने अलावा ये पहली बार था जब उसने कयर को किसी और के इतने करीब देखा था। हालांकि वह उसकी अपनी परपोती थी, फिर भी उसे स्मृति हानि से पहले उसके प्रति अपनी घृणा के बारे में स्पष्ट रूप से याद था। आ रहा दो रिश्तेदारों के बीच स्नेह के उस निशान के कारण लॉन्ग हाओचेन को अचानक एहसास हुआ कि वह बहुत स्वार्थी हो गया था। क्या वर्तमान काय उतना अच्छा नहीं था जितना वह है? कम से कम वह पहले की तरह बंद और अधिक स्नेहमयी नहीं थी। तब वह एक जानने योग्य मुस्कान दिखाने से खुद को नहीं रोक सका। सत्य, अगर मैं उससे प्यार करता हूं तो मुझे उसकी भलाई के बारे में सोचना चाहिए, न कि सिर्फ अपने लिए सोचना चाहिए। कईयर की भूलने की बीमारी से उत्पन्न बाधा अंततः उसके भीतर पिघलने लगी। वह एक बड़ी मुस्कान के साथ चुपचाप खड़ा रहा। भाई, तुम किस बात पर हंस रहे हो? मैं आपको बता दूं कि बेहतर होगा कि आप तीन महीने तक अपना भरण पोषण करने से पहले छोड़ने के बारे में न सोचें। मुझे उस साथी लॉन्ग तियानयिंग का पत्र पहले ही मिल चुका है। आप एक लाख योगदान अंक अर्जित करने से पहले छोड़ने के बारे में नहीं सोच सकते। मुझे आपके योगदान अंकों की वर्तमान राशि रिकॉर्ड करने दीजिए। शेंग यू की धूर्त निगाह को देखते ही लॉन्ग हाओ चेन ने तुरंत एक दर्दनाक चेहरा दिखाया, पर दादा, आप गंभीर नहीं हो सकते। तीन महीने बहुत लंबा है। शेंग यू ने सूंघा, लांग, मुझे लगता है कि यह काफी छोटा है। यदि आप तीन महीनों में दस लाख योगदान अंक प्राप्त कर सकते हैं तो मैं आपकी क्षमता को पहचानूंगा। लॉन्ग हाओ चेन शक्तिहीन हो गए, लेकिन पर दादा, आप अन्याय कर रहे हैं। आपने मुझे मदद देने का वादा किया है। क्या आपकी बातों में कोई ईमानदारी थी? शेंग यू आत्मसंतुष्टि से भरा हुआ लग रहा था। ठीक है, मैंने तुम्हें अपना वादा दिया था, लेकिन क्या आप इस वादे को ऐसी किसी चीज में इस्तेमाल करने की योजना बना रहे हैं? यह मत सोचिए कि मुझे नहीं पता कि लॉन्ग तियानयिंग और यांग हाओहान क्या योजना बना रहे हैं। यदि आप अभी वादे का उपयोग करते हैं तो आप इसे दोबारा उपयोग नहीं कर पाएंगे। इस पर अच्छा विचार करें। मैं लॉन्ग हाओचेन ने चुपचाप शाप दिया, लेकिन वह ऐसी स्थिति में शक्तिहीन था।
शेंग यू ने कहा, क्या आप मुझे चालाक बताना चाहते हैं? लॉन्ग हाओचेन ने मजबूरी भरी मुस्कान के साथ अपना सिर हिलाया, मेरी हिम्मत कैसे हुई? आप एक बूढ़े आदमी हैं और मैं बस इतना कहना चाहता हूँ कि उन्हें आपके अनुभव पर भरोसा था। तुम सच में मज़बूत हो, लेकिन भले ही उसने अपना वादा पूरा नहीं किया हो, आप मुझे दिए जाने वाले योगदान बिंदुओं के मामले में बेशर्म नहीं हो सकते। आज, चाहे आप कुछ भी कहें, मुझे यह माना जा सकता है कि मैंने एलोसेर की हत्या में आधा योगदान अर्जित किया है। बनिंग लान डेमन गॉड नौवें चरण पर है और इसका योगदान कम से कम पाँच सौ शून्य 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 अंक या इससे भी अधिक होना चाहिए। मैं उसमें से आधे पर दावा करना चाहता हूँ। इसके अलावा, शव को एक तरफ़ रखते हुए, burning land demon gods demon gods crown का मूल्य तीन सौ शून्य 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 योगदान अंक होना चाहिए। यदि मैं गलत नहीं हूँ तो कुछ समय पहले आप इसे मुझे भेजना चाहते थे। अध्याय 528 कैसर को गले लगाने के लिए भाग तीन। शेंग यू, तुम इतने चालाक कब हो गए? मैं ऐसा नहीं करूँगा, मैं अपनी परपोती को आपको सौंपने के बारे में दोबारा विचार करने लगा हूँ। अपने द्वारा प्रदर्शित की जा रही विजयी चाल को सुनकर लॉन्ग हाओचेन अचानक अच्छे व्यवहार वाले हो गए और मुस्कुराने पर मजबूर हो गए, पर दादा, आप ऐसा नहीं कर सकते। शेंग यू अचानक अपने आप से काफी प्रसन्न हो गया, तो क्या हुआ? क्या करियर के साथ एक्सोर्सिस्ट माउंटेन पास पर रहना आपके लिए इतना कठिन काम है? इस बिंदु पर पहुंचकर उसने अपने बगल में अपनी परपोती को देखा, उसकी आँखें गर्मजोशी से भर गईं। इस आधे साल के बारे में ये हमेशा शेंग यू द्वारा कह र को पढ़ाने के बारे में था। वह इस लड़की को और अधिक पसंद करने लगा और उस पिछली बाधा की भावना खो दी जिसने उनके लिए संवाद करना असंभव बना दिया था। करियर को भी उससे और अधिक लगाव हो गया और उसे अपने इस रिश्तेदार के लिए सच्ची भावनाएँ महसूस हुई। ये कुछ ऐसा है जिसके बारे में शेंग यू ने पहले कभी सोचा भी नहीं था। ऐसा लग रहा था कि वह लॉन्ग हाओचेन के लिए चीजों को कठिन बनाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन सच्चाई यह है कि वह वास्तव में अपनी परपोती से अलग होने को बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। हालाँकि वह जानता था कि वह हमेशा के लिए नहीं रह सकता, फिर भी कुछ दिन और रुकना कुछ न होने से बेहतर था। अपनी अभिव्यक्ति के माध्यम से लॉन्ग हाओचेन ने शेंग यू के विचारों को समझा। उन्होंने मूल रूप से बहस जारी रखने की योजना बनाई थी, लेकिन तुरंत ही उन्होंने खुद को सुधार लिया। तो ये कैसा रहेगा, पर दादा? हम वास्तव में समय के लिए बहुत दबाव में हैं और आज की लड़ाई के माध्यम से एक्सोर्सिस्ट माउंटेन पास की स्थिति काफी स्थिर हो जानी चाहिए थी। हम यहाँ एक और महीने तक रहेंगे। इस महीने मैं कोई पुरस्कार नहीं मांगूँगा और केवल राक्षसी खतरे से निपटने में हमारी मदद करने पर ध्यान केंद्रित करूँगा। कैसा रहेगा? लॉन्ग हाओचेन बहुत ईमानदार थे। शेंग यू, जिसका पिछला मूड फीका पड़ गया था, ने सिर हिलाते हुए जवाब दिया। वह जानती थी कि वह उन्हें यहाँ नहीं रख सकती। वास्तव में आपने आज जो किया वह पहले से ही दस लाख से अधिक योगदान अंकों के लायक है।
तथ्य ऐसे ही थे। उनके दिव्य आशीर्वाद ने पूरे एक्सोर्सिस्ट माउंटेन पास को लगभग एक तिहाई तक मजबूत कर दिया, और यह एक रूढ़िवादी अनुमान था। शेंग यू ने आगे कहा, जाने का समय हो गया है। तुम दोनों मेरे साथ आओ। ये जगह वास्तव में सुरक्षित नहीं है। जब हम सार्वजनिक स्थानों पर पहुंचेंगे तो कम से कम हम अपनी परपोती की सुरक्षा सुनिश्चित कर पाएंगे। कईयर ने तुरंत अपने पैर जमीन पर पटके और चिल्लाकर कहा, पर दादा, आप फिर से यहाँ आए। गुस्सा कर देने वाला। हालांकि वे दोनों अभी भी शेंग यू का कमरे से बाहर पीछा कर रहे थे। शेंग यू ने हान यू के साथ रहने के लिए लॉन्ग हाओ चेन के लिए एक कमरे की व्यवस्था की। वह वास्तव में लॉन्ग हाओ चेन और कईयर के बीच अंतरंग संबंध होने की संभावना से स्पष्ट रूप से उसकी रक्षा कर रहा था। अगले कुछ दिनों में एक्सोर्सिस्ट माउंटेन पास बेहद शांतिपूर्ण था। ऐसा प्रतीत होता है कि अधिकांश राक्षस अपना रास्ता खो चुके थे और जलते हुए शेर दानव भगवान के अप्रकाशित दानव देवता स्तंभ के अलावा अन्य सात अभी भी झपकी ले रहे थे, जैसे कि किसी मानव हमले को टाल रहे हों। वास्तव में उन्होंने वास्तव में ऐसा महसूस कराया जैसे वे बहुत सतर्क थे। अति बड़े पैमाने पर लॉन्ग हाओचेन के निषिद्ध जादू ने उन्हें असहनीय भय दिया। उन्हें सबसे ज्यादा डर इस बात का था कि जब वे हमला शुरू कर रहे थे तो लॉन्ग हाओचेन आ जाएगा। ऐसे समय में सातों दैत्य देवता अपनी सेना की रक्षा करने में असमर्थ थे। लेकिन निश्चित रूप से वे नहीं जानते थे कि लॉन्ग हाओचेन की होली रेन एक पूरी कोशिश थी। इसे एक बार फिर से कास्ट करने के लिए इसकी आध्यात्मिक ऊर्जा के दो सौ शून्य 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 इकाइयों तक पहुंचने तक इंतजार करना होगा। दादाजी, पहाड़ी दर्रे पर स्थिति पहले से ही बहुत अच्छी है। मैंने पहले ही शहर की दीवारों के जीर्णोद्धार की व्यवस्था कर दी है क्योंकि राक्षसों को इतना शांत देखने का यह एक दुर्लभ अवसर है। इस छोटे से समायोजन समय के साथ हम अपने एक्सोर्सिस्ट माउंटेन पास की रक्षात्मक शक्ति से कम से कम तीन गुना अधिक हासिल कर लेंगे। शेंग यू, शेंग लिंगक्सिन और उनकी पत्नी लॉन्ग हाओचेन, हान यू और कयर की जोड़ी ने एक साथ रात्रिभोज किया और शेंग लिंगक्सिन ने शेंग यू को एक्सोर्सिस्ट माउंटेन पास की स्थिति के बारे में बताया। पत्नी और पति को अब पता चल गया था कि लॉन्ग हाओचेन बारहवें गोल्ड फाउंडेशन नाइट थे, लेकिन अपनी असली पहचान छिपाने के लिए उन्हें अपनी असली विशेषताओं को उजागर करने से बचने के लिए हर दिन अपना कवच पहनना पड़ता था। जबकि शेंग लिंगसियन ने शेंग यू से बात की, उसकी आंखें अपने होने वाले दामाद की ओर घूम रही थीं। जब उसे पता चला कि यह सज्जन लॉन्ग हाओचेन थे, तो उसकी अविश्वास की भावना कुछ घंटों से कम नहीं रही। बस कितना समय हो गया था। उस समय जब लॉन्ग हाओचेन प्रशिक्षण मिशन से गुजरने के लिए एक्सोर्सिस्ट माउंटेन पास की ओर अपने दानव शिकार दस्ते का नेतृत्व कर रहा था, तब भी वह युद्ध के मैदान पर अपनी सुरक्षा की आवश्यकता की सीमा तक कमजोर था। लेकिन अब उनकी खेती स्पष्ट रूप से स्वयं लिंगजीन की खेती से आगे निकल गई है। हालांकि शेंग लिंगक्सिन भी अंततः आठवें चरण तक पहुंच गए, लेकिन दोनों के बीच उम्र का अंतर कम से कम एक पीढ़ी का था।
शेंग लिंगक्सिन भी एक गौरवशाली वंश से थे। लॉन्ग जिंग्यू के प्रति उनकी प्रशंसा सच्ची थी, लेकिन उन्हें उम्मीद नहीं थी कि लॉन्ग हाओचेन की खेती पहले ही उनसे आगे निकल जाएगी। शेंग यू ने नीचे देखा, सैन्य स्थिति कैसी है? ये बहुत अच्छा है। जो मूल रूप से घायल हुए थे वे पहले से ही अपनी इकाइयों में वापस आ गए हैं, और गंभीर रूप से घायल लोग हल्के रूप से घायल हो गए हैं। विकलांगों को छोड़ दे तो अधिकांश सैनिक ड्यूटी पर वापस आ गए हैं। जैसे ही वे ठीक हो जाते हैं, वे युद्ध की तैयारी कर रहे हैं। शेंग यू ने सिर हिलाया, जो लोग पूरी तरह से ठीक नहीं हुए हैं उन्हें रक्षा में भाग लेने के लिए वापस न आने दें। हाँ, शेंग लिंगक्सिन ने उत्तर देने में जल्दबाजी की। हालाँकि वह एक्सोर्सिस्ट माउंटेन पास का सैन्य नेता था, लेकिन एकमात्र सच्चा प्रभारी शेंग यू था। शेंग लिंगक्सिन की प्रतिष्ठा उन नौवें चरण के नायक हत्यारों से कम थी। उनके पास व्यक्तिगत रूप से यंग सियुफेन के नेतृत्व वाले हिडन नाइट हॉल को संगठित करने का अधिकार भी नहीं था। शेंग यू ने अपनी निगाहें लॉन्ग हाओचेन की ओर घुमाई और हल्की सी मुस्कान बिखेरी, हमारे पवित्र शूरवीरों के नेता, क्या आपके पास कोई अच्छा सुझाव है? पर दादा, आप अभी भी मेरे साथ मजे कर रहे हैं। मैं आपके और अंकल शेंग के सामने सुझाव देने का साहस कैसे कर सकता हूँ? शेंग यू की अभिव्यक्ति गंभीर हो गई, तुम गलत हो, हाओचेन। निजी तौर पर आप हमारे कनिष्ठ हैं, लेकिन चाहे कुछ भी हो, आपको पवित्र शूरवीरों के नेता के रूप में अपनी स्थिति को नहीं भूलना चाहिए। आप शूरवीर के मंदिर का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं और कई बार कठोर व्यवहार करना आवश्यक होगा, अन्यथा यह आपका अपना चेहरा नहीं है जो खो गया है, बल्कि शूरवीर के मंदिर का। क्या आप समझते हैं? लॉन्ग हाओचेन ने ठंड से कांपते हुए आदरपूर्वक उत्तर दिया, हाँ। शेंग यू ने गंभीर स्वर में कहा, आप अभी भी युवा हैं, लेकिन आपने गठबंधन के लिए पहले ही काफी अच्छे योगदान दिए हैं। अपनी उम्र के बारे में भूल जाए, आपको पवित्र शूरवीरों के नेता के रूप में अपनी स्थिति के अनुरूप कार्य करना चाहिए। अन्यथा तुम्हारे दादाजी की तुम्हें हर मंदिर में संबंध स्थापित करने के लिए भेजने की योजना किसी काम की नहीं रहेगी। आपकी ताकत पहले से ही पर्याप्त है, लेकिन अब आपको पवित्र शूरवीरों के नेता के रूप में अपनी प्रतिष्ठा और प्रेरक जागरूकता की आवश्यकता है। लॉन्ग हाओचेन ने सिर हिलाना जारी रखा। शेंग यू ने हल्के से आह भरते हुए कहा, यदि यह संभव होता तो मैं नहीं चाहूंगा कि इतनी जल्दी आप पर इतना भारी बोझ डाला जाए, लेकिन आप पहले से ही सीमा से अधिक शुल्क ले रहे हैं। ये कहा जा सकता है कि आप ही इस पवित्र युद्ध के सच्चे प्रेरक हैं। भले ही ऐसा देर सबेर हुआ हो, एलायंस की ओर से मैं गारंटी दे सकता हूं कि हमने आपकी रक्षा इसलिए नहीं की क्योंकि आप शिंग यू के पोते दादी या लोंग तियानिंग के पोते हैं, बल्कि इसलिए कि आपकी अपनी ताकत और स्तंभों को नष्ट करने की क्षमता है। राक्षस देवता, मैं जानता हूं कि शायद मैं सीधा बोल रहा हूं अनुचित, लेकिन ये सबसे बुनियादी तथ्य है। यदि यह आपकी अपनी ताकत के लिए नहीं होता, भले ही हम जीत भी सकते, लेकिन यह निश्चित रूप से इतना आसान नहीं होता। बस कड़ी मेहनत करें और हमारी उम्मीदों पर खरा न उतरें। आप पहले से ही आठवें चरण के पवित्र शूरवीर हैं। गठबंधन के पूरे इतिहास में आपकी उम्र का कोई अन्य पवित्र शूरवीर नहीं है।
हम सभी का मानना है कि आपका भविष्य निश्चित रूप से एक असाधारण प्रतिभा वाला व्यक्ति बनेगा जो गठबंधन के लिए भावी नेता के रूप में कार्य करेगा। इसलिए चाहे जब भी आपको अपने आत्म मूल्यांकन में बेहद सख्त रहने की आवश्यकता होगी। मैं तुम्हें फिर से पहले जैसी आवाज़ में सुनना नहीं चाहता। तो अब हमें अपने विचारों के बारे में बताएँ। शेंग यू बहुत सख्त थे, लेकिन उनके शब्दों ने लॉन्ग हाओ चेन को वह चेतना दी जिसकी उन्हें आवश्यकता थी। ऐसा करके उन्होंने लॉन्ग हाओ चेन को अपने बारे में अपना आकलन बदलने में मदद की। यह कोई सामान्य स्थिति का व्यक्ति नहीं था, बल्कि नाइट टेंपल का प्रतिनिधित्व करने वाले पवित्र शूरवीरों का नेता था, जो टेंपल अलायंस के सर्वोच्च रैंक में से एक था। थोड़ी देर तक विचार करने के बाद लॉन्ग हाओ चेन ने उत्तर दिया, पर दादा, अंकल शेंग, मेरे पास कुछ विचार हैं। बात सिर्फ इतनी है कि मैंने उन्हें उनके बारे में नहीं बताया है क्योंकि यह एक तरह की अतिवादी योजना है। शेंग लिंगक्सिन की आंखें तुरंत चमक उठीं, मैं इसके बारे में सुनना चाहता हूँ। वह मूल रूप से अपने निर्णय लेने में हत्यारे के मंदिर में सबसे कट्टरपंथी लोगों में से एक था। यदि शेंग यू ने उसे इतने समय तक दबाकर नहीं रखा होता तो उसकी रणनीति बहुत पहले ही बदल गई होती। लॉन्ग हाओचेन द्वारा चरम शब्द के उल्लेख ने तुरंत ही इस ससुर को काफी उत्साहित कर दिया। लॉन्ग हाओचेन ने सिर हिलाया, मुझे लगता है कि ताकत में अंतर के अलावा एक्सोर्सिस्ट माउंटेन पास के नुकसान इतने बड़े होने का सबसे बड़ा कारण यह है कि हत्यारे के मंदिर की सबसे बड़ी ताकत का उपयोग करने का कोई अवसर नहीं था। इतना कहने के बाद वह रुका और शेंग यू और शेंग लिंगक्सिन की प्रतिक्रियाओं को देखा। शेंग यू ने आश्चर्य से देखा क्योंकि शेंग लिंगक्सिन की अभिव्यक्ति और भी अधिक उत्साहित और उम्मीद से भरी हुई थी। उसने थोड़ा सिर हिलाया, जारी रखें। लॉन्ग हाओचेन ने उत्तर दिया, हत्यारे के मंदिर की ताकत हमला करने में है, बचाव करने में नहीं। हत्यारे वास्तव में शहर की दीवारों के पीछे रक्षात्मक लड़ाई के लिए उपयुक्त नहीं है। यह ऐसा है जैसे हम जादूगरों के एक समूह को अग्रिम पंक्ति में रखने जा रहे हैं। एक्सोर्सिस्ट माउंटेन पास को निश्चित रूप से बचाव की आवश्यकता है, लेकिन मुझे लगता है कि हम निष्क्रिय रक्षा के उस रूप को सक्रिय रक्षा में बदल सकते हैं। संक्षेप में, अपराध ही सबसे बड़ा बचाव होगा। उस दिन मैंने देखा कि वीर हत्यारे के पास से बुजुर्गों की संख्या एक दर्जन से अधिक थी। ऐसी शक्ति दानव देवताओं के सामने भी बहुत अधिक नहीं हारेगी, उनमें से एक भी कम होने के बारे में अब कुछ भी नहीं कहा जा सकता है। यदि हम राक्षस शिविरों के खिलाफ उत्पीड़न की रणनीति और घात लगाकर हमला कर सकते हैं, तो जब वे हमारे एक्सोर्सिस्ट माउंटेन पास पर हमला करेंगे तो उनकी ताकत को निश्चित रूप से बड़ा झटका लगेगा। और साथ ही घात, आश्चर्यजनक हमले और गुप्त हमले हत्यारे के मंदिर के लिए विशेषज्ञता के सभी क्षेत्र हैं। हम अपने मुख्य बिंदुओं का उपयोग क्यों नहीं करेंगे? निष्क्रिय स्थिति अपनाकर हम केवल और अधिक निष्क्रिय ही बन सकते हैं। दुश्मनों से निपटने के लिए अलग अलग व्यवसायों को अलग अलग तरीकों का इस्तेमाल करना चाहिए। खूब कहा है। शेंग लिंगक्सिन ने बड़ी भावना के साथ उसकी जांघ पर थप्पड़ मारा। हाओ चेन, मेरे पास भी बिल्कुल वैसा ही है राय में कि आप हम।
शेंग लिंगजीन के अत्यधिक उत्साह को तोड़ते हुए शेंग यू ने उग्र रूप से खर्राटे लिए। शेंग लिंगक्सिन ने अपने दादाजी की ओर देखा, कुछ हद तक शर्मिंदा, उनके चेहरे पर एक कड़वी मुस्कान थी, दादाजी, मैं यह नहीं कह रहा कि आपकी नीति गलत है। अध्याय पाँच सौ उनतीस तूफानी और चांदनी रात भाग एक। शेंग यू ने ठंडे स्वर में कहा, क्या आपको लगता है कि मैं आपके विद्रोही विचारों को नहीं जानता? क्या आप जानते हैं कि मैं हमेशा राक्षसों पर अचानक हमला करने के आपके विचार के खिलाफ क्यों रहा हूँ? ऐसा इसलिए है क्योंकि हम इस तरह का नुकसान बर्दाश्त नहीं कर सकते। यदि आप सफल हो गए तो अच्छा होगा, लेकिन यदि आप असफल हो गए तो क्या होगा? क्या आप विकलांग सैनिकों को मेरी परपोती के हत्यारे के मंदिर की रक्षा के लिए छोड़कर एक भयानक गड़बड़ी छोड़ने की योजना बना रहे हैं? शेंग लिंगक्सिन के चेहरे पर कड़वी मुस्कान थी, लेकिन दादाजी, क्या आपको नहीं लगता कि हाओचेन ने जो कहा वह वास्तव में समझ में आता है? शेंग यू ने उत्तर दिया, समय बदल रहा है। हमारी युद्ध रणनीति को समायोजित किया जाना चाहिए। इस बिंदु पर पहुंचते पहुंचते इस वीर शूरवीर की आंखों से घोर हत्या का इरादा झलकने लगा। शेंग लिंगक्सिन बहुत उत्साहित थे, दादाजी, क्या आप सहमत हैं? शेंग यू ने धीरे से अपनी मुद्रा सीधी की, आकाश की ओर देखते हुए, और लापरवाही से कहा, एक तूफानी चांदनी रात में हत्या करना हमेशा दिन की तुलना में बेहतर होगा, और आज वह समय आ गया है। मेरे आदेश पर तुरंत हिडन नाइट्स के पूरे हॉल को बगीचे में इकट्ठा करो। लैन यानू को अचानक डर लगा, दादाजी, क्या आप निश्चित हैं कि आप बहुत जल्दबाजी नहीं कर रहे हैं? क्या हमें अच्छी चर्चा के बाद व्यापार नहीं करना चाहिए? शेंग यू ने गर्व से उत्तर दिया, एक हत्यारे को तब तैयार रहना चाहिए जब उसकी सबसे कम उम्मीद हो। यही हत्यारे की असली ताकत है, किसी भी स्थिति में वे प्रभावी ढंग से योजना बनाते हैं। कोई अपरिवर्तनीय स्थिति नहीं होगी, केवल अनम्य लोग होंगे। यदि मेरे इन भाइयों को हत्या के लिए ऐसी छोटी मोटी तैयारियों के लिए पूछने की जरूरत है, तो वे हमारे हत्यारे के मंदिर में असाधारण प्रतिभा वाले लोग कहलाने के लायक नहीं होंगे। आप और आपकी पत्नी सैनिकों को संगठित करने और दुश्मन के जवाबी हमले के लिए सुरक्षा तैयार करने में अच्छा काम करेंगे। हाओ चैन, हान यू, के और आप मेरी मदद करेंगे। लोंग हाओ चेन ने अपना आसन सीधा किया, पर दादा, कृपया मुझे अपने साथ ले जाएं। मुझे लगता है कि सीनियर्स को एक ढाल की जरूरत होगी। हान यू और कयर खड़े हो गए, शेंग यू को दृढ़ निगाहों से देखते हुए अपने इरादे दिखा रहे थे। कुछ देर सोचने के बाद शेंग यू ने उत्तर दिया, ठीक है, फिर आओ। लैन यान्यू कुछ कहना चाहती थी, लेकिन शेंग लिंगक्सिन की नजर ने उसे रोक दिया। इतने बड़े मामले में कोई बिना सोचे समझे कैसे कदम उठा सकता है? लोंग हाओचेन और कयर सुरक्षित रखने के लिए नाजुक फूल नहीं थे। शेंग यू ने अपना सिर उठाया और गहरी रात को देखा, उसकी आंखें ठंडी होकर उभर रही थीं।
लॉन्ग हाओचेन अपनी आभा में एक अमूर्त सुधार महसूस कर सकते थे। ये शक्ति नहीं थी बल्कि एक प्रकार का असाधारण विशेष गुण था जिसने लॉन्ग हाओचेन को भयानक ठंडक पहुंचाई। दस नौवें चरण के वीर हत्यारों के अलावा, जिन्हें लॉन्ग हाओचेन ने दूसरे दिन देखा था, अन्य इक्कीस छिपे हुए हत्यारे आए। वे सभी आठवें चरण के सम्राट हत्यारे थे। शेंग यू ने अपनी निगाहें लॉन्ग हाओ चैन, कायर और हान यू की ओर घुमाई और एक संक्षिप्त विचार के बाद आदेश दिया, हान यू, मत आओ। शहर की रक्षा करने वाले एक्सोर्सिस्ट माउंटेन पास पर लिंगजीन के साथ रहें। इस ऑपरेशन का मुख्य बिंदु गति होगी। आपकी साधना अपेक्षाकृत कम है और गति आपकी विशेषज्ञता का क्षेत्र नहीं है। हान यू वास्तव में लड़ना चाहता था लॉन्ग हाओ चेन और कै के साथ, लेकिन वह जानता था कि शेंग यू सही था। अपनी सहमति देते हुए वह कुछ अनिच्छा से पीछे हट गए। शेंग यू ने चमकते चमकते, सुनहरे पिघले हुए सोने के कवच को देखा, लेकिन इससे पहले कि उसे अपना मुँह खोलने का मौका मिलता, लॉन्ग हाओचेन ने एक काला लबादा निकाला, जिसने उसके पूरे शरीर को ढक दिया, जैसे कि लहर बनाने वाले मानसिक उतार चढ़ाव ने तुरंत उसकी पूरी आभा को छिपा दिया। शेंग यू के चेहरे पर एक पतली मुस्कान थी, वह चुपचाप सोच रही थी, आ, ये लड़का पहले से ही काम के समय के लिए अच्छी तैयारी कर रहा है। ग्यारह वीर शूरवीरों, साथ ही इक्कीस छिपे हुए शूरवीरों, लॉन्ग हाओचेन और कयर ने कुल मिलाकर चौंतीस लोगों को बनाया। शेंग यू ने कहा, राक्षसों का आक्रमण काफी समय से हो रहा है, और अब समय आ गया है कि हम उन्हें दिखाएँ कि हम क्या कर सकते हैं। हम एक आश्चर्यजनक हमला शुरू करने जा रहे हैं। उसका केवल एक ही लक्ष्य होगा, और वह है जितना संभव हो उतने उच्च श्रेणी के राक्षसों को मारना। मुझे दो बिंदुओं पर जोर देना है। सबसे पहले, कोई भी लंबे समय तक लड़ने पर जोर नहीं देगा, सभी को तुरंत पीछे हटने का आदेश सुनना होगा। जब वे आएँगे तो वीर हत्यारे पीछे की ओर आएँगे। दूसरा, राक्षस देवताओं को मारने की कोशिश मत करो। वे अपने राक्षस देव स्तंभों की सुरक्षा में हैं और उन्हें मारना बहुत मुश्किल होगा। हमारा लक्ष्य पाँचवें चरण और उससे ऊपर के राक्षस हैं। हत्यारों के रूप में हम आश्चर्यजनक हमलों में विशेषज्ञ हैं, लंबी लड़ाई में नहीं। इस ऑपरेशन के दौरान आप कैसे छिपते हैं इसका अच्छे से ख्याल रखें। मेरे पास कहने के लिए और कुछ नहीं है। शुरू हो जाओ। शेंग यू ने अपना हाथ लहराया और उसकी आकृति चमक उठी, जिससे अन्य हत्यारे एक के बाद एक गायब हो गए। लॉन्ग हाओ चेन और कयर एक साथ भागे, लेकिन जाने के ठीक बाद उसने लैन यान्यू की ओर कुछ शब्द बोले। फिर उसने कयर का हाथ दूर फेंक दिया। उनकी आकृतियों को जाते हुए देखकर लैन यान्यू ने हल्की सी आह भरी, हाओ चेन वास्तव में एक बहुत अच्छा लड़का है। शेंग लिंगक्सिन ने पूछा, उसने आपको अभी क्या बताया? उन्होंने कहा कि अगर कोई कयर को चोट पहुंचाना चाहता है तो उन्हें उसके शव पर ऐसा करना होगा।
शेंग लिंगक्सिन ने मुस्कुराते हुए कहा, एक सास के रूप में क्या आप धीरे धीरे मुझे पसंद करने लगी हैं? लैन यान्यू ने ठंडी नज़र से जवाब दिया, मैं वह नहीं हूँ जिसने इस दामाद को चुना है। आपकी बेटी ने अकेले ही निर्णय लिया। चौदह साल की उम्र से एक साथ रहने वाले जोड़े के बारे में मैं क्या कह सकता हूँ? खांसी खांसी, चलो, हमें शहर की दीवारों के आसपास भी काम मिल गया है। मैंने पहले ही सेनाओं को एक साथ आने का आदेश दे दिया है। अफसोस, मैं वास्तव में परदादा के समूह में शामिल होना चाहता था। कितनी शर्म की बात है। शेंग लिंगक्सिन की खेती के साथ, जो संसाधन उसके निपटान में रखे गए थे, और उसके return to childhood spirit stove के साथ, एक हिडन नाइट ग्रेड हत्यारा बनना उसके लिए कोई समस्या नहीं थी। लेकिन बात यह है कि यहाँ ड्यूटी पर तैनात सैन्य कमांडर के रूप में वह अपना पद छोड़ने का सामना कैसे कर सकते थे? हान यू ने शेंग लिंगक्सिन की अंतिम टिप्पणी की ओर सिर हिलाया। मैं भी उनके साथ जाना चाहता था। हालाँकि उनके चौसठवें commander grade demon hunt squad में अभी तक सुधार नहीं हुआ था, लेकिन वह वास्तव में लॉन्ग हाओचेन और कयर के साथ एक बार फिर लड़ने के लिए उत्सुक थे। दूर स्थित राक्षस शिविर अत्यंत शांत थे। सात दानव देव स्तंभ जो पहले चमक रहे थे, उनका रंग बहुत धुंधला हो गया। शेंग के बाद यू चुपचाप सभी को एक सोर्सिस्ट माउंटेन पास से बाहर ले आया। वे हमले का विवरण व्यवस्थित करने के लिए एक अंधेरे कोने में एकत्र हुए। एक क्षण में हम स्वतंत्र रूप से कार्य करेंगे, अपने पक्ष के लिए लड़ेंगे। जब तुम मेरा संकेत सुनो, पीछे हट जाओ, समझे? आपको याद रखना होगा कि इस आश्चर्यजनक हमले का लक्ष्य अपने संसाधनों को संरक्षित करने की पूरी कोशिश करते हुए दुश्मनों को मारना है। यदि अंत में हम सभी जीवित बच गए तो ये हमारे लिए बहुत बड़ी उपलब्धि होगी। शक्तिशाली छिपे हुए शूरवीरों के समूह ने गला काटने का इशारा करने से पहले अपना दाहिना हाथ उठाया, अपनी भौहों के बीच की जगह पर हल्के से प्रहार किया। ये शेंग यू के प्रति अपना संकल्प व्यक्त करने का उनका तरीका था। ये तरीका हत्यारों के लिए विशिष्ट था। जब वे संचालन करते थे तो वे शब्दों से संवाद नहीं करते थे। इशारे और हरकतें उनके संचार का सबसे बड़ा साधन बन गए। पिछले कदम का मतलब था कि वे दुश्मन से समझदारी से लड़ेंगे और उन्हें खत्म कर देंगे। शेंग यू ने अपना हाथ हिलाया और वे सभी एक ही समय में शुरू हो गए, बिना किसी शोर के रात की आड़ में गायब होने से पहले चुपचाप सभी दिशाओं में फैल गए। जैसा कि लॉन्ग हाओचेन ने कहा, हत्यारे की विशेषज्ञता का क्षेत्र घुसपैठ और हत्या है, न कि निष्पक्ष और सम्मानजनक लड़ाई। अंधेरे में हत्यारा पानी में मछली की तरह होता है। उस सटीक क्षण में इन सभी शक्तिशाली लोगों को समान उत्साह की अनुभूति हुई। किसी ने यह नहीं सोचा कि इस ऑपरेशन के दौरान आप उनमें से कितने बना सकते हैं, उन सभी का ध्यान अपना पेट भरने और खत्म करने पर केंद्रित था। कईयर, छुप जाओ और मेरे पीछे आओ, लॉन्ग हाओचेन ने धीरे से कहा। हाँ, कईयर सहमत हो गया और एक झटके में लॉन्ग हाओचेन की तरफ से गायब हो गया। यदि उसकी मानसिक शक्ति विशेष रूप से उसकी दिशा में एकत्रित नहीं होती तो वह उसकी उपस्थिति का पता लगाने में भी असमर्थ होता।
डेढ़ साल पहले की तुलना में कईयर वास्तव में अधिक शक्तिशाली हो गया था। लॉन्ग हाओचेन की गति हत्यारे मंदिर के पावर हाउस की तुलना में काफ़ी धीमी थी, लेकिन उसने परेशानी का थोड़ा सा भी संकेत नहीं दिखाया। अपनी गति को बदले बिना एक और चक्कर लगाते हुए एक गोल चक्कर मार्ग से राक्षस शिविर की ओर बढ़ रहा है। हाओ चैन, हम कहाँ जा रहे हैं? क्या हमें राक्षस शिविर पर अचानक हमला नहीं करना चाहिए? ये चक्कर बहुत धीमा है। हालाँकि परदादा और अन्य लोगों को इसके बारे में पता नहीं चलना चाहिए। अगर हम पीछे रह गए तो मुझे डर है कि हम थोड़ी सी भी कठिनाई के साथ वापस नहीं लौट पाएँगे। कई शत्रुओं का वध करने की इच्छा से नहीं, बल्कि लॉन्ग हाओचेन की ओर से चिंतित हो गया था। हाओचेन नाइट टेंपल से भाग लेने वाले एकमात्र व्यक्ति थे, इसलिए यदि उनके परिणाम बहुत कम थे तो क्या पवित्र शूरवीरों के नेता के रूप में उनकी प्रतिष्ठा खतरे में नहीं होगी? ऐसा विशेष रूप से तब हुआ है जब कुछ ही समय पहले उसकी महान शक्ति का उन्मादी प्रदर्शन किया गया था। लॉन्ग हाओचेन ने धीमी आवाज़ में उत्तर दिया, आवाज़ मत करो। मेरा अनुसरण करो और बस इतना ही। आइए हम महानतम उपलब्धियों के लिए प्रयास करें। राक्षस शिविर अभी भी इस बात से अनभिज्ञ थे कि उनके विरुद्ध एक नरसंहार अभियान चलाया गया था। हत्यारे के मंदिर के पास मौजूद लगभग सभी महानतम शक्तियाँ औपचारिक रूप से उनकी ओर आ रही थीं। इस संबंध में राक्षस पक्ष और मानव पक्ष के बीच अंतर बहुत व्यापक था। प्रतिरोधी ड्रैगन माउंटेन दर्रा वास्तव में राक्षस कुलीनों से भरा हुआ था, जिसमें तीन राक्षस सम्राट सेनाएँ भी शामिल थीं। इससे ताकत में व्यापक अंतर की ओर इशारा किया जा सकता है शूरवीर के मंदिर और हत्यारे के मंदिर के बीच। और इतने सारे विशिष्ट राक्षसों का सामना करते समय नुकसान अभी भी कातिलों के मंदिर की तुलना में कम था। एक्सोर्सिस्ट माउंटेन पास के बाहर गैरिसन पर कब्जा करने वाले राक्षसों की संख्या प्रतिरोध ड्रैगन माउंटेन पास के बाहर के लोगों से कहीं अधिक थी, खासकर डबल स्वॉर्ड राक्षसों के महासागरों में। इन निम्न रैंक वाले राक्षसों में लड़ने की क्षमता सीमित थी, इस हद तक कि वे एक प्रशिक्षित वयस्क व्यक्ति के खिलाफ एक बनाम एक लड़ाई में मेल नहीं खा सकते थे। लेकिन उनकी मात्रा बेजोड़ थी। तो दानव शिविरों के बाहर गैरिसन में अधिकांश राक्षस ये निम्न श्रेणी के डबल तलवार दानव थे। डबल तलवार दानवों का राक्षसों के बीच बहुत निचला स्थान था, क्योंकि जब उनका उपयोग भोजन के लिए किया जाता था तो कोई भी अन्य जाति उनकी लाशों को खाने के लिए तैयार नहीं होती थी, इसलिए उनका उपयोग ज्यादातर एक दूसरे को खिलाने के लिए किया जाता था। उन्हें एक तरफ रखते हुए, यहाँ तक कि गहरे हरे रंग के डबल तलवार वाले राक्षसों को भी ऐसी राक्षसी सेना में शानदार भोजन के रूप में नहीं माना जाएगा। सभी बेहतरीन दुकानों को उत्तर में स्थानांतरित कर दिया गया, जिसका उपयोग नौसेनाओं द्वारा प्रतिरोधी ड्रैगन माउंटेन दर्रे के खिलाफ घेरा बनाए रखने के लिए किया गया। एक्सोर्सिस्ट माउंटेन पास के बाहर राक्षसों की सेनाओं के भीतर केवल छठी पास तक पहुँचने वाले लोग ही कम से कम तंबू में रहने के योग्य थे। यही कारण है कि शेंग यू ने कहा कि वे ज्यादातर पांचवें और छठे चरण में राक्षसों को निशाना बना रहे थे। किसी ने भी अच्छे लक्ष्य खोजने का रास्ता पूछने की जहमत नहीं उठाई। बस कुछ दुकानों की पहचान करना ही काफी था। जब तक वे तंबू में रह रहे थे, वे एक बुरा लक्ष्य नहीं होंगे। अध्याय 530 एक तूफानी और चांदनी रात भाग दो।
डबल स्वॉर्ड दानवों के बड़े बड़े क्षेत्र देखने में आए, जो उस स्थान पर शांति से आराम कर रहे थे। उन्हें इस बात का एहसास भी नहीं हुआ कि उनके सिर के ठीक ऊपर आकारहीन छायाएँ गायब हो रही थीं। शेंग यू अब थोड़ा हैरान था कि लॉन्ग हाओ चेन क्या कर रहा था। मूल रूप से वह ऑपरेशन के दौरान लॉन्ग हाओ चेन और कयर का अनुसरण करने की योजना बना रहे थे, लेकिन इसकी शुरुआत की घोषणा के तुरंत बाद वे बस अपने रास्ते चले गए। इस ऑपरेशन के ड्राइवर के रूप में शेंग यू स्पष्ट रूप से उस चक्कर में उनका पीछा नहीं कर सका। उसे कातिलों के मंदिर की सभी शक्तियों के लिए जिम्मेदार होना पड़ा और उसके पास अन्य कातिलों के साथ उनके अलगाव में राक्षस शिविर की ओर जाने के अलावा कोई विकल्प नहीं बचा। ठीक उस समय की तरह जब नाइट टेंपल ने राक्षस शिविर पर घात लगाकर हमला किया था, राक्षस बिल्कुल भी तैयार नहीं थे। हालाँकि सात दानव देव स्तंभ पहले से ही अपनी शक्ति खो रहे थे, फिर भी उनमें महान अन्वेषण क्षमताएँ थीं। इसके अलावा डबल तलवार राक्षसों के झुंड को बाहर रखे जाने के कारण ऐसा कोई रास्ता नहीं था कि किसी आश्चर्यजनक हमले का पता न चले। उनकी नज़र में मनुष्य काय थे और ये मानव शक्तियाँ हल्के से कोई मज़बूत कदम उठाने का साहस नहीं करेगी। पास में राक्षस देव स्तंभों के साथ इन अत्याचारियों की ताकत 50 प्रतिशत से अधिक बढ़ गई थी। डबल स्वॉर्ड दानवों को खत्म करने के बाद वे बिखरे हुए निम्न श्रेणी के दानवों और दानव भेड़ियों से गुजरे। शेंग यू का मानना था कि इस दायरे में वे शिविर के केंद्र तक पहुँच जाएँगे। या दानव जबकि वे अभी भी छिपे हुए थे। इस राक्षस शिविर की छावनी में 10 लाख से अधिक सैनिक थे। अधिकांश समय उनकी कुल संख्या दो मिलियन तक भी पहुँच जाएगी। इसलिए शिविर का आकार बड़ी सेना के एक छोटे हिस्से के लिए ही काफी बड़ा था। हमले के समय सभी हत्यारे फैल गए, यही कारण था कि वे गलती से उन्हीं लक्ष्यों के पीछे जाने से नहीं डर रहे थे। इस राक्षस शिविर में 20 से अधिक विभिन्न जातियाँ थीं, जिनमें से सभी लंबे समय से सो रहे थे। आकाश में कुछ लहरें दिखाई दी, जहाँ शेंग यू की अदृश्य आकृति घूम गई। इस समय उनकी विशेषज्ञता का सबसे मज़बूत क्षेत्र सामने आया। पूरी तरह से अदृश्य रहते हुए यात्रा करना किसी भी तरह से ऐसा कुछ नहीं था जिसे नौवें चरण पर हर कोई कर सके। एक हत्यारे के लिए ऑपरेशन के दौरान अत्यधिक विवेकशीलता आवश्यक है, और ये तब भी लागू होता है जब दुश्मन बहुत कमजोर माना जाता है। हमला करने पर अदृश्यता की क्षमता तुरंत गायब हो जाती है, इसलिए छठे चरण में बिना आवाज के दुश्मनों को खत्म करना कोई आसान काम नहीं था। शिविर के इस हिस्से में राक्षसी भेड़िए इकट्ठे हुए थे, लेकिन ये सामान्य भेड़िए से लंबे थे और उनके बाल काले थे। ये कमांडर श्रेणी के दानव भेड़िए थे, जिनकी ताकत छठे चरण और सातवें चरण के बीच भिन्न थी। एक पल सोचने के बाद शेंग यू की आकृति चमक उठी और वह सबसे बाहरी राक्षसी भेड़िए के बगल में दिखाई दी। प्रत्येक राक्षस की विशेषताओं के बारे में उनकी समझ वास्तव में गहरी थी। इस कारण से उसने इस बात का अत्यधिक ध्यान रखा कि उसकी गंध का कोई भी निशान न छूटे। अन्यथा सपने में भी इन छठे या सातवें चरण के दानव भेड़ियों को उनकी उपस्थिति के बारे में पता चल जाएगा। एक मंद काली रोशनी चमकी, जिससे सबसे बाहरी राक्षसी भेड़िया अपनी सारी साँसें खोने से पहले थोड़ा कांपने लगा।
शेंग यू का मुक्का स्थिर, सटीक और भयंकर था। उसकी गर्दन के पीछे की केंद्रीय तंत्रिका को निशाना बनाते हुए और सीधे उसके पूरे मस्तिष्क में छेद कर दिया। ऐसा घाव तत्काल हत्या के लिए काफी था। इस राक्षसी भेड़िए को शोर मचाने से बचाने के लिए जैसे ही उसका खंजर राक्षसी भेड़िए की पीठ में घुसा, उसकी आध्यात्मिक ऊर्जा तुरंत फैल गई और उसे एक कठोर स्थिति में बंद कर दिया। ये पूरी प्रक्रिया सरल लग सकती है, लेकिन जैसे ही उसे अंदर लाया गया, शेंग यू के खंजर में आध्यात्मिक ऊर्जा तीन परिवर्तनों से गुजरी। इसे हत्यारे ट्रिपल स्वॉर्ड ट्रांसफॉर्मेशन के नाम से जानते थे। हमला शुरू करते हुए शेंग यू की आकृति फिर से सामने आई। हालाँकि यह अंधेरे के एक हिस्से की तरह था, न केवल पूरी तरह से बिना किसी गंध के, यहाँ तक कि भेड़ियों की आँखें भी इसे अंधेरे में भेद नहीं कर पाएँगी। खंजर को चुपचाप बाहर निकाल लिया गया और खून का एक भी निशान नहीं बचा। उच्च स्तरीय हथियारों द्वारा उपयोग किए जाने वाले लगभग सभी हथियार जहर से युक्त होंगे, जिसे राख कहा जाता है। इसे अपने आप में घातक जहर नहीं कहा जा सकता, केवल ये दुश्मन के घाव को तुरंत बंद कर देगा। क्योंकि यह एक अत्यंत शक्तिशाली जलने वाला जहर है, अगर ये त्वचा के संपर्क में आता है तो यह तुरंत तीव्र जलन का कारण बनेगा। शेंग यू की पिछली हड़ताल के कारण दुश्मन का घाव पूरी तरह से ठीक हो गया, यही कारण है कि कोई खून का निशान निकल रहा है। ऐसा उसकी हत्या को छुपाने के लिए किया गया था। रक्त का प्रवाह पूरी तरह से बंद हो गया और कम से कम एक घंटे तक इस दानव भेड़िए ने अपनी सात शुरुआतों से रक्त का कोई निशान नहीं दिखाया। हत्यारे के मंदिर ने अपनी जाँच हत्या पर केंद्रित की और ऐसा कोई तरीका नहीं था जिससे कई हजार वर्षों की विरासत सरल हो सके। एक हमले के चुपचाप समाप्त हो जाने के बाद शेंग यू ने उस पर ध्यान नहीं दिया। उसी विधि का उपयोग करते हुए उसने शिविर के इस हिस्से में आराम कर रहे सभी आठ राक्षसी भेड़ियों को तुरंत खत्म कर दिया। ठीक इसी क्षण एक ऐसा परिवर्तन हुआ जिसकी उसे आशा नहीं थी। एक राक्षसी भेड़िया खड़ा होने से पहले दहाड़ता हुआ शिविर छोड़ने की कगार पर था। क्या ये पेशाब जाने की इच्छा थी? शेंग यू की अभिव्यक्ति तुरंत ही काफी विचित्र हो गई। इस प्रकार के उच्च स्तरीय राक्षसी भेड़ियों के पास काफी सटीक इंद्रियाँ थीं, शायद उनकी नींद के दौरान होने वाली घटनाओं का पूरा क्रम उनकी आँखों में स्पष्ट नहीं था, लेकिन अगर वह वास्तव में पेशाब करने जा रहे थे तो हवा का झोंका उन्हें जगह देगा और फिर नहीं, ऐसा कोई तरीका नहीं था जिससे उसे पता न चले कि कुछ बुरा हुआ है। कम से कम उसके साथियों की सांसों की कमी पर किसी का ध्यान नहीं जा सका। लेकिन शेंग यू ने आँख मूंद कर काम नहीं किया। उस राक्षसी भेड़िए को शिविर को पार करते हुए बाहर आते हुए देखकर उसने एक बार फिर अंधेरे में गायब होने से पहले शेष तीन राक्षसी भेड़ियों को सोने की व्यवस्था की। थोड़े समय बाद राक्षसी भेड़िया जो थोड़ी देर पहले चला गया था, वापस लौट आया।
जैसा कि अपेक्षित था, उसकी आँखें अधिक केंद्रित लग रही थीं और जैसे ही वह अपने बिस्तर पर वापस जा रहा था, उसे अचानक एहसास हुआ कि कुछ गड़बड़ है। वह अनजाने में अपने साथियों की दिशा में देख रहा था। लेकिन तभी उसके मस्तिष्क में जलन फैल गई और उसकी पूरी चेतना काली पड़ गई। शेंग यू की आँखें चमक उठी और काली रोशनी की एक चमक में उसने प्रकाश की गति से इन बारह दानव भेड़ियों कमांडरों की लाश को बरामद कर लिया। यह न केवल उनकी मृत्यु की खबरों को बाहर आने से रोकने के लिए था, बल्कि उनके उच्च स्तरीय जादुई क्रिस्टलों के लिए भी था जो जादुई तोपों के लिए सीधे उपयोगी थे। एक्सोर्सिस्ट माउंटेन पास की जादुई तोपें एक साल से नहीं चल रही थीं। यदि वे उनमें से कई दर्जन को पुनः सक्रिय कर सकते हैं, तो इन घृणित दानव नेत्र सैनिकों से डरने की क्या बात थी। राक्षस शिविर के चारों ओर वही नरसंहार हो रहा था। प्रत्येक हत्यारे ने अपने अपने जानलेवा तरीकों का इस्तेमाल किया, लेकिन बिना किसी अपवाद के वे सभी अदृश्य रहे। कईयर का नेतृत्व करते हुए लॉन्ग हाओचेन ने राक्षस शिविर में अधिक गहराई तक प्रवेश नहीं किया, बल्कि शिविर के बाहरी हिस्से में घुसपैठ की। उसने कईयर से कोई ऑपरेशन करवाने का जरा सा भी इरादा नहीं दिखाया, बस शांति से अंदर हो रही हलचल को देखता रहा। वह स्थान जहाँ वह और कईयर थे, शिविर के उस हिस्से के आसपास था जहाँ दोहरी तलवार वाले राक्षस और अन्य निम्न स्तर के जानवर रहते थे। उनकी खेती को देखते हुए वहाँ चुपचाप रहना उनके लिए कोई चुनौती नहीं थी। हालाँकि कईयर लॉन्ग हाओचेन की निष्क्रियता के कारणों को लेकर उलझन में थी, उसने विस्तार से नहीं पूछा और उस पर भरोसा किया। यह उन दोनों के बीच के रिश्ते के कारण नहीं था, बल्कि साथियों साथियों के बीच के विश्वास के कारण था। ये कहा जा सकता है कि हाओचेन के नेतृत्व में चौसठवें commander grade demon hunt squad ने बड़ी उपलब्धियाँ हासिल की थीं और उसके बाद भी उनके निरंतर संयुक्त अभियान के दौरान इसका प्रत्येक सदस्य पहले से ही इसके लिए पूरी तरह से प्रतिबद्ध था। भूलने की बीमारी के बाद भी करियर के लिए यही बात लागू हुई, कोई कारण होना चाहिए कि वह इस तरह चुपचाप क्यों लेटा रहा। चुपचाप सभी परिवेशों का निरीक्षण करते हुए लॉन्ग हाओचेन ने अपनी मानसिक ऊर्जा को यथासंभव अधिकतम सीमा तक फैलाया। उन्होंने कुछ दानव देव स्तंभों के प्रभाव क्षेत्र के अलावा इसे जितना संभव हो सके फैलाने की पूरी कोशिश की। धीरे धीरे प्रशंसा से भरते जा रहे हैं। उनके होश में इस ऑपरेशन में भाग लेने वाले हत्यारों में से एक भी सामने नहीं आया। दूसरे शब्दों में, उसकी मानसिक शक्ति भी उसके स्थान को समझने में सक्षम नहीं थी। यद्यपि सैन्य शिविर ने काफी बड़े क्षेत्र को कवर किया था, लॉन्ग हाओचेन की मानसिक शक्ति काफी थी, इसलिए उसकी पहचान सीमा के भीतर कम से कम कुछ हथियारों को अपना कर्तव्य निभाना चाहिए था। ये तथ्य कि उसे कोई पता नहीं चला, उसकी कुशलता का पर्याप्त प्रमाण था। लॉन्ग हाओचेन को जरा भी चिंता नहीं थी। जितना अधिक समय बीतता गया, हथियारों की उपलब्धियाँ उतनी ही अधिक बढ़ती गईं। ये सचमुच एक अच्छी बात थी। ये सबसे अच्छा होगा यदि स्थिति कुछ समय तक बनी रहे। हथियारों की ताकत को देखते हुए, भले ही उन्होंने हर मिनट शिविर के केवल एक डिवीजन को मिटा दिया हो, इसका मतलब हर मिनट सैकड़ों राक्षसों की मौत होगी।
इसे जारी रखो। लॉन्ग हाओचेन अवचेतन रूप से उनकी सराहना कर रहे थे, लेकिन उन्होंने उनके ऑपरेशन में शामिल होने का कोई इरादा नहीं दिखाया और उन्होंने कयर को भी भाग नहीं लेने दिया। वह बस कभी कभी अपना सिर उठाता था और दूर स्थित राक्षस देव स्तंभों की दिशा में देखता था, उनका धुंधला काला रंग टिमटिमा रहा था। समय मिनट दर मिनट और सेकंड दर सेकंड बीतता गया। राक्षस पूरी तरह से बेहोश थे, क्योंकि पूरे राक्षस शिविर में नरसंहार हुआ था। एक के बाद एक कैंप में सांसों की आवाज़ें कम होती गईं और आकारहीन आकृतियाँ बाहर आने लगीं, जो भीतर गहराई में धंसती गईं। पलक झपकते ही दस मिनट से अधिक समय बीत गया। लॉन्ग हाओचेन की मुट्ठियाँ बहुत पहले से कसकर बंधी हुई थीं और वह स्पष्ट रूप से महान भावना से भरा हुआ था। केवल दस या इतने ही मिनटों में उनके ऑपरेशन द्वारा किया गया योगदान पहले से ही बहुत बड़ा था। आखिरकार उसके लक्ष्य आपके औसत राक्षस नहीं थे। ठीक इसी समय सात दानव देव स्तंभों का मध्य भाग चमक उठा और फिर अन्य छह दानव देव स्तंभ चमक उठे।